हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 05 का लास्ट फाइव इयर्स के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर में हम 2016 से लेकर 2022 तक के सारे क्वेश्चन पेपर को देखेंगे। जैसे कि आपको पता होगा दोस्तों, कोई IGNOU के अंदर में एक साल के अंदर में दो सेशन होते हैं, जून सेशन और दिसंबर सेशन। तो हम हर साल के दो दो सेशन के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। ऑलमोस्ट हमारे पास दस क्वेश्चन पेपर होगा पाँच साल के अंदर में। और आपका जो syllabus है इस वीडियो को देखने के बाद 95% ऑलमोस्ट क्लियर हो जाएगा। इस वीडियो को थोड़ा लंबा होने के कारण से, जो MHI 05 का syllabus बहुत ज़्यादा यूज़ होने के कारण से, इसको मैंने टोटल दो पार्ट में बांटा है। ठीक है, तो हम टोटल पाँच पाँच क्वेश्चन पेपर का सीरीज़ में दो पार्ट में इसको हम फिनिश करेंगे। तो इस फर्स्ट पार्ट के अंदर में हम पांच क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने वाले हैं और सेकंड पार्ट के अंदर में हम पांच क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। दोनों जो पार्ट होंगे इस वीडियो के, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड पार्ट, वो दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक होंगे। ठीक है, अगर आप एक देखते हो दूसरा नहीं देखते हो तो थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, तो दोनों पार्ट आपको देखने पड़ेंगे। अभी मैं पहला पार्ट डाल रहा हूँ, ठीक है, कुछ टाइम के अंदर में मैं दूसरा पार्ट लेकर आ जाऊँगा आपके लिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम कुछ बेसिक नॉलेज इस वीडियो के बारे में लेते हैं कि हमें क्या क्या पढ़ना है और हमें क्या क्या सीखने के लिए मिलेगा इस वीडियो के थ्रू। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है दोस्तों, MHI 05 जो बुक का नाम है आपके, भारतीय अर्थव्यवस्था का इतिहास, इसके अंदर में जितने भी क्वेश्चन बनेंगे हिस्ट्री ऑफ इंडियन इकोनॉमी से बेस पे बनेंगे। ठीक है, भारतीय अर्थव्यवस्था में से क्वेश्चन बनकर आएंगे। ठीक है, किसी ना किसी तरह से घुमा फिरा के वहां पे जो क्वेश्चन बनेगा वो इंडियन इकोनॉमी का बनेगा। ठीक है, पर यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि MHI 05 की टोटल तीन बुक हैं और ऑलमोस्ट इसके अंदर में चैप्टर जो है 45 प्लस हैं चैप्टर। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा ह्यूज syllabus है। ठीक है, छोटे छोटे चैप्टर नहीं है, बड़े बड़े चैप्टर के कारण से बहुत ज़्यादा ह्यूज syllabus हो जाता है। तो आपको उसके लिए टाइम अच्छा खासा लग जाता है पढ़ने में, उसका रिवाइज करने में भी बहुत अच्छा खासा टाइम लग जाता है। बट अगर आप फाइव टू टेन ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हो, पाँच से या दस साल का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हो, तो आपका जो syllabus है 95% से ज़्यादा इसी तरह सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, आप अगर मेरा जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ना, ठीक है, मैं मैंने इसके पहले भी तीन वीडियो बनाई थी, MHI 01 का, MHI 02 का और MHI 04 का। ठीक है, तो उससे बहुत सारे बच्चों को हेल्प मिली और I hope so इस वाली वीडियो से भी आपको हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो 95% ऑलमोस्ट आपका syllabus क्लियर हो जाएगा। दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पे कि आपका एक लिस्ट बनता चला जाएगा आपके पास, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, कि कौन कौन से क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ और लिस्ट बनेगी आपकी कि मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन कौन कौन से सबसे ज़्यादा बार पाँच सालों के अंदर में कौन से क्वेश्चन रिपीट हुए, इसका भी आपके पास एक लिस्ट बनता हुआ चला जाएगा। ठीक है, यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या रहती है बच्चों की कि हम आंसर कैसे लिखें। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ गया, पढ़ लिया मैंने, पढ़ाई तो किया था, पर आंसर कैसे लिखें, शुरुआत कैसे करें, कौन से पॉइंट्स को लिखें। तो हम यहाँ पे जितने भी सॉल्व करेंगे क्वेश्चन पेपर को, ठीक है, सभी का आंसर हम पॉइंट्स में हम बात करेंगे कि पॉइंट्स में हम कैसे लिखेंगे।
ठीक है, तो ये कुछ मेन फोकस रहेगा हमारे इस पूरे वीडियो का। आप सभी से उम्मीद करता हूँ आप वीडियो को लाइक करोगे, इस पर कमेंट करोगे और जो भी आपका रिस्पॉन्स हो, ठीक है, अगर आपको कुछ लर्निंग मिल रहा है, कुछ यहाँ पे कमियाँ हैं जो भी हैं, तो आप उसको सजेस्ट करोगे कमेंट करके, ठीक है, अपना विचार बताना क्या है, कैसा है, कहाँ पे इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है मुझे, या फिर आपको अच्छा लग रहा है तो वो बताना, या फिर कहीं भी आपको थोड़ा सा भी हेल्प करता है ये वीडियो, कहीं भी आपकी लाइफ में थोड़ा सा भी रोल प्ले कर रहा है, तो आप ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का वीडियो अपना। सबसे पहले हम कुछ बेसिक डिटेल जानते हैं क्वेश्चन पेपर के बारे में। तो हमेशा आपको जो भी बार बार नहीं बोलकर मैं एक बार में बता देता हूँ आपको सारा डिटेल क्वेश्चन पेपर के बारे में। MHI 05 आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है, एम ए का हैगा, ठीक है, जून 2016 का क्वेश्चन पेपर हमने उठा रखा है। MHI 05 अपने बुक का नाम हो गया भारतीय अर्थव्यवस्था का इतिहास, हिस्ट्री ऑफ इंडियन इकोनॉमी, ठीक है। जो टोटल टाइम पीरियड है इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने का तीन घंटे का। नंबर जो मिलते हैं यहाँ पर आपको सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर आता है, हमें पांच क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। हर एक क्वेश्चन का जो मार्किंग स्कीम होता है वो बीस नंबर का बनता है, ठीक है, समझ में आता है। सो, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है पूरे क्वेश्चन पेपर के अंदर में, और आपको हर क्वेश्चन को सॉल्व करते समय आपको हमेशा याद रखना है, वो हैगा वर्ड लिमिट, ठीक है। यहाँ पे जो वर्ड लिमिट दिया गया है, आपको वर्ड लिमिट हमेशा याद रखना है। 500 वर्ड के अंदर में ही आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखना है, ठीक है। नॉर्मली क्या होता है, हमारा एक नैरेटिव सेट होता है हमारे माइंड के अंदर में, ठीक है, शुरू से ही कि हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं मीन्स बोरिंग, या फिर हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा पेज भरना पड़ेगा। हमारे माइंड में ये नैरेटिव सेट होता है, मेरे माइंड में भी था जब तक मैं सही से नहीं पढ़ रहा था या आपको नहीं पढ़ा रहा था, जब तक तो मेरे माइंड में भी था कि भैया पेज बढ़ेंगे भरेंगे तभी नंबर मिलेगा, अगर आप पेज भर के नहीं आते नंबर नहीं मिलेगा। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, आप कम शब्द में 500 वर्ड के अंदर अंदर में लिखोगे, अगर अच्छे से एक्सप्लेन किया तो आपको उसके नंबर बहुत अच्छे से मिल जाते हैं। बीस में से अठारह सत्रह नंबर आराम से मिलते हैं, कहीं नहीं जाते, बीस में से बीस भी आते हैं, ठीक है। तो हम इस पैटर्न पे भी जोर देंगे, हम फोकस करेंगे ज़्यादा बड़ा ना करके ज़्यादा छोटा सा ही आंसर लिखो पर अच्छा लिखो, इफेक्टिव लिखो, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। सबसे पहले मैं बात करूं दोस्तों, आज का जो वीडियो MHI 05 बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था, थोड़ा सा लेट भी हो गया मुझे बनाने में वीडियो को। और रीज़न ये है कि दोस्तों इसका जो syllabus है MHI 05 का वो बहुत ज़्यादा ह्यूज है। पहला क्वेश्चन आपका आता है, औपनिवेशिक इतिहास लेखन संबंधित मार्क्सवादी दृष्टिकोण, मार्क्सवादी दृष्टिकोण का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। फर्स्ट पार्ट के अंदर में ये क्वेश्चन है। सेकंड पार्ट के अंदर में यहाँ पर इसी क्वेश्चन के अंदर में आता है कि मार्क्सवादी मार्क्सवादी इतिहास लेखन की नव उदारवादी आलोचना क्या है, ठीक है। और यहाँ पे तीन वर्ड है जो आपको हमेशा याद रखना है, हमें समझना है। पहला वर्ड आपका आ जाता है औपनिवेशिक इतिहास लेखन, औपनिवेशिक इतिहास लेखन क्या होता है? अब मान लो उपनिवेश मतलब होता है किसी के ऊपर अपना गुलाम बना के रखना। जैसे ब्रिटेन ने हमें गुलाम बना के रखा था, हम 200 सालों तक ब्रिटेन के गुलाम रहे, तो हम ब्रिटेन के क्या थे? उपनिवेश थे, ठीक है। उप मतलब होता है किसी के ऊपर, निवेश मतलब इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो हम किसी के ऊपर अपना पैसा लगा कर रखना, उसको गुलाम बना कर रखना, उसको अपने कैद में रखना, ठीक है, उपनिवेश कहलाता है। और उसके बारे में लिखा गया जो भी प्रक्रिया था या लिखने की प्रक्रिया या उसके बारे में जो भी चीज़ें लिखी गई हैं, उपनिवेशवाद का उपनिवेशिक इतिहास लेखन कहलाया, ठीक है। अब ब्रिटेन ने हमें गुलाम बनाया और उसके दौरान में जो भी हिस्ट्री लिखी गई वो उपनिवेशिक इतिहास लेखन कहलाया। वहाँ पे अब अलग अलग लोगों द्वारा अलग अलग इतिहास लिखा गया, ठीक है। मान लो एक मनीष नाम का लड़का है, उसने लिखा तो कहा गया ये मनीष ने कहा, ठीक है। राजा नाम का लड़का है, राजा ने बोला तो राजा नाम का, ठीक है। रूबी नाम की लड़की है, उसने अगर कुछ बताया तो वो रूबी हो गया। उत्तम नाम का लड़का है, अगर उसने बोला तो उत्तम हो गया। तो मतलब क्या है, जिस व्यक्ति के द्वारा जो चीज़ कहा गया वो वहाँ पे विचारधारा माना गया। जैसे मान लो कुछ लोग थे जो समाजवादी विचारधारा के थे, तो उन्होंने उपनिवेशवाद के अंदर में अपनी किताबें में उस उस विचारधारा से प्रभावित होकर लिखा, तो वहाँ पे समाजवादी विचारधारा कहलाया, मार्क्सवादी वाले मार्क्सवादी कहलाया। तो इस तरीके से पूरा सिनेरियो चलता है, ठीक है। यहाँ पे दूसरा वर्ड आपको याद रखना हमेशा मार्क्सवादी, तीसरा वर्ड यहाँ पे आता है नव उदारवादी, ठीक है। इन तीन वर्ड्स को अगर आप समझ जाते हो तो क्वेश्चन को आप सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। यहाँ पे मैं एक पार्ट कराऊंगा, एक पार्ट आपको मैं वर्क फ्रॉम होम दूंगा, आप थोड़ा सा मेहनत करोगे जिससे आपको रिविजन भी होगा और आप कर पाओगे, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन को। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि अगर कहीं पे भी आपको कुछ समझ में ना आए तो आप कमेंट कर सकते हो। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जितने भी है ना, कोई सा भी प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो, Twitter यूज़ करते हो, Instagram यूज़ करते हो, कोई सा भी प्लेटफॉर्म आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके पूछ सकते हो, ठीक है, फॉलो कर सकते हो, आपका डाउट सॉल्व हो जाएगा। चलिए हम यहाँ पे अगला क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले आता है कि उपनिवेशिक मार्क्सवादी दृष्टिकोण के अंदर में मार्क्सवादियों का क्या मानना था। वो मार्क्सवादी मानते थे कि उपनिवेशिक उपनिवेशवाद जो है, किसी को गुलाम बना के रखना, वो विध्वंसकारी नीति है, ठीक है। विध्वंसकारी मतलब क्या, बर्बादी का नीति है, उन्होंने ये माना, ठीक है, मार्क्सवादियों ने ये माना। उसके बाद वो कहते हैं उपनिवेशिक उपनिवेशवाद का जो प्रभाव था वो नकारात्मक प्रभाव था। उसका जो प्रभाव था क्या था, नकारात्मक था, ठीक है। वो नकारात्मक प्रभाव के तौर पर देखते हैं, नेगेटिव प्रभाव देखते हैं। कहते हैं औपनिवेशिक शासन के दौरान भारत के अंदर में कोई महत्वपूर्ण औद्योगिक सुधार नहीं हुए, ठीक है, औद्योगिक सुधार नहीं हुए, ना ही आर्थिक सुधार हुआ, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने ये माना मार्क्सवादियों ने कि यहाँ पे औद्योगिक सुधार नहीं हुआ भारत के अंदर में, ठीक है, और साथ साथ क्या होता है, ना ही कोई आर्थिक सुधार हुआ, ना ही औद्योगिक सुधार ना ही आर्थिक सुधार यहाँ पे भारत के अंदर में दिखने के लिए मिलता है। जो ब्रिटिश उद्योगपति थे वो नहीं चाहते थे कि भारत विकास करे, ठीक है, उसके कारण से भारत के अंदर में किसी भी तरह की कोई है, पूंजी नहीं लगाई जाती है, किसी भी तरह का कोई इंप्रूवमेंट इंप्रूवमेंट नहीं देखने के लिए मिलता है।
मुक्त व्यापार की नीति ब्रिटेन जो सरकार थी, ठीक है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, ब्रिटेन सरकार थी जिसके हम गुलाम थे, उन्होंने मुक्त व्यापार की नीति अपना के रखा। मुक्त व्यापार की नीति से क्या हुआ? मुक्त व्यापार की नीति से कि बाहर की कंपनियां तो भारत में आई, पर भारत की कंपनियों को बाहर जाने का मौका नहीं मिला, क्योंकि भारत की जो कंपनियां थी उसके ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्स लगाए जाते थे, ठीक है, या फिर उनको मौका ही नहीं मिला कि वो आगे बढ़ पाएँ, ठीक है। पर मार्क्सवादियों के यहाँ पे ये भी बताया जाता है कि कर संरक्षण, ठीक है, कर संरक्षण, ठीक है, कर सेविंग मतलब कर संरक्षण, टैक्स में जो छूट मिलती थी, औद्योगिक विकास का मतलब कर संरक्षण के कारण से क्या होता है, औद्योगिक विकास होता है भारत का। रीजन क्या होता है कर संरक्षण का? जो बड़ी बड़ी कंपनियां बाहर से भारत के अंदर में आ रही थी व्यापार के लिए, या कुछ भारत की कंपनियां बाहर जाने के लिए उत्सुक थी, या फिर वो अपना मार्केट कैप बढ़ा रही थी, तो उसके कारण से उनको बढ़ोतरी करने के लिए यहाँ पे कर संरक्षण जैसी नीतियां लाई गई ब्रिटेन सरकार के द्वारा, जो यहाँ पे मार्क्सवादी उसको अप्रिसिएट भी करते हुए दिखाते हैं, ठीक है, समझ में आता है। पर यहाँ पे मार्क्सवादी एक बात को बोलते हैं कि धन निकासी, धन निकासी, धन निकासी क्या होता है? तो मतलब धन मतलब पैसा, पैसा को निकालना, एक जगह से दूसरी जगह निकालना, मतलब ये नहीं कि एटीएम से जाके विड्रॉ किया, ये नहीं। धन निकासी मतलब क्या, सत्रह सौ सत्तावन में, ठीक है, जब भारत गुलाम था तो सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध होता है, सबसे पहला युद्ध प्लासी का युद्ध होता है। प्लासी का युद्ध के अंदर में भारत की हार हो जाती है ब्रिटेन से, ठीक है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी होती है उससे हार हो जाती है। उसके बाद ब्रिटेन जो ईस्ट इंडिया कंपनी होती है पूरे भारत में अपनी पकड़ जमा लेता है, पश्चिम बंगाल में पकड़ जमाता है, पूरे भारत में धीरे धीरे उसका पकड़ हो जाता है मजबूत। और सत्रह सौ सत्तावन से भारत के अंदर में क्या होता है, धन निकासी की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। धन निकासी की प्रक्रिया शुरू होने का मतलब क्या था कि वो भारत से जितने भी चीज़ें कलेक्ट करते थे, राजस्व कलेक्ट करते थे, टैक्स कलेक्ट करते थे, वो सारा टैक्स लेके कहाँ पहुँच जाते थे, ब्रिटेन पहुँच जाते थे, ठीक है। भारत के अंदर में रहता ही नहीं था। सपोज करो मैं कमा के ला रहा हूँ घर के अंदर में अपने घर का खुराकी चलाने के लिए, मैंने घर में ला के पैसे दिए और जिसके हाथ में दिया वो बंदा पैसे को लेकर भाग गया, ठीक है, उस इसमें पहले मंथ में भाग गया, जनवरी के अंदर में मैंने दिया, जनवरी में भाग गया, फिर दूसरे मंथ में दिया, दूसरे मंथ में भाग गया। तो भैया मेरे पास तो पैसे बचा ही नहीं, मैं तो धीरे धीरे कम गरीब होता जाऊंगा ना, मैं उधार लूंगा किसी से, गरीब होता चला जाऊंगा, मैं खाऊंगा क्या, मेरी हालत तो खराब हो जाएगी ना। तो यहाँ पे धन निकासी का प्रभाव देखने के लिए मिलता है, इसको मार्क्सवादी यहाँ पे डिफेंड नहीं करते हैं, ठीक है। आगे हम बात करें तो इरफान हबीब, उत्साह पटनायक जैसे कुछ विचारक रहते जो मार्क्सवादी विचारधारा के थे, ठीक है, और उन्होंने सत्रह सौ पैंसठ के बाद भारतीय राजस्व का छठे भाग को लेकर एक तिहाई भाग तक ब्रिटेन में भेजे जाने की बात कही, ठीक है। जब सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध हार जाते हैं हम सारे, ठीक है, तो उसके बाद क्या होता है, सत्रह सौ पैंसठ में जो हमारे छठा भाग होता था ना राजस्व का, ठीक है, उसको क्या किया जाता था, छठे भाग को ब्रिटेन में भेजा जाता था, धन निकासी, ठीक है, भेजा जाता था।
और कृषि को वाणिज्यीकरण भी निर्यात अधिशेष के माध्यम से खर्चों को पूरा करने के लिए किया जाता था। कृषि जो आपका फार्मिंग है, ठीक है, कृषि है, उसका क्या किया गया, वाणिज्यीकरण किया गया, ठीक है। वाणिज्यीकरण मतलब क्या, इंडस्ट्री जैसा इंडस्ट्रियलाइजेशन किया गया एक तरह से, ठीक है, और कैपिटलिज्म किया गया वह कृषि का, और उसका भी निर्यात किया जाता था बाहर विदेशों में, ठीक है। तो उसका भी उपयोग, जैसे अब अनाज आपने उगाया, ठीक है, अनाज उगाकर आपने रखा घर में खाने के लिए, कोई बंदा लेके चला गया, ठीक है, तो आपका फायदा थोड़ा नहीं हुआ, तो नुकसान हुआ आपका, ठीक है। आपने टैक्स भी भरा उसके ऊपर में और वो अनाज भी लेके चला गया, आपको लग रहा था ज़रूरत में काम आएगा बट वो लेके चला गया, तो वहाँ पे नुकसान हुआ आपका। तो इस तरह की नीतियाँ यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। 19वीं सदी के अंदर में अकाल की मार झेलनी पड़ी भारतीयों को, ठीक है। अकाल की मार झेलने का रीज़न क्या था, 19वीं शताब्दी के अंदर में विश्व युद्ध शुरू हो चुका था, प्रथम विश्व युद्ध, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर यहाँ पे स्टार्ट हो चुका था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की डेट क्या है दोस्तों, आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। Question of the video, question of the first question आप मान लो पेपर हो गया, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब लड़ा गया था, ठीक है, कब से कब तक का टाइम पीरियड था, वो कमेंट करके जरूर बताना जितने भी बच्चों को पता है। नहीं पता है गूगल कीजिए, कुछ कीजिए, कहीं भी पढ़िए, आप बताइएगा जरूर कमेंट करके, ठीक है। इस तरह के जो कमेंट्स आते हैं ना, वो हमें मोटिवेट करते हैं, हमें इंस्पायर करते हैं कि यार बच्चे इंगेज हैं, बच्चे देख रहे हैं, उनको कुछ पता है, वो इंटरेस्टेड है लर्निंग में, सीखने में इंटरेस्टेड है। फिर हमें कुछ नए नए चैलेंजिंग लेकर आना, ठीक है, कुछ नया तरीके से सिखाना, कुछ नए एग्जाम्पल के थ्रू समझाना, फिर मज़ा आता है पढ़ाने में, ठीक है। अगर मान लो आप नहीं कर रहे हो, पार्टिसिपेट ही नहीं कर रहे हो चीज़ों के अंदर में, फिर क्या हो रहा होता है कि यार चलो एक फॉर्मेलिटी है, पढ़ाया निकला, ठीक है, मैंने अपनी वीडियो बनाई, ठीक है, आपने अपनी वीडियो देखी, फॉर्मेलिटी बस चलती जाती है। बट अगर आप पार्टिसिपेट कर रहे हो, जो भी हम चीज़ें कर रहे हो उसके अंदर में पार्टिसिपेट कर रहे हो, खेल रहे हो, सही से गेम की तरह उसको ले रहे हो, लर्निंग की तरह ले रहे हो, फिर मज़ा आता है पढ़ने वाले को भी पढ़ाने वाले को भी, ठीक है। तो जो भी क्वेश्चन पूछता हूँ आप उसका कमेंट करके आंसर जरूर देना। तो 19वीं शताब्दी के अंदर में क्या होता है, भारतीय अर्थव्यवस्था पूरी तरह से चरमरा जाती है, ठीक है, अकाल की, अकाल जैसा पड़ जाता है, अकाल की स्थिति बन जाती है। रीजन क्या होता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की शुरुआत हो जाता है और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर में ब्रिटेन भी एक्टिव पार्टिसिपेट मेंबर था, ठीक है, ब्रिटेन भी पार्टिसिपेट कर रहा था, जिसमें यहाँ से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर में भारत से सैन्य सहायता ली गई, ठीक है, भारत के बहुत सारे सैनिक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में ब्रिटेन की तरफ से लड़ने गए। जितने भी भारत के राजस्व इकट्ठा किया जाता था, टैक्स इकट्ठा किया जाता था, रेवेन्यू इकट्ठा किया जाता था, वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली ब्रिटेन को भेजा जाता था। रीजन ये था कि भैया उनको पैसे की जरूरत थी। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के पहले ही हो चुकी थी और औद्योगिक क्रांति में भी क्या हुआ, जो कच्चे माल होते थे भारत से, कच्चे माल का टोटल यहाँ से ब्रिटेन भेजा जाता था और ब्रिटेन भेजने के बाद वहाँ से तैयार माल लाकर भारत में बेचा जाता था। अब मान लो मैंने कमा कर ला कर दिया, मैं नौकरी किया, मैंने दस हज़ार रुपये अपने घर में ला कर दिया, ठीक है, दस हज़ार रुपये मैंने ला के दिया और दस हज़ार लाने के बाद मुझे लगा कि भैया तो घर में है, अब इसका सामान खरीदा जाएगा, और उस बंदे ने क्या किया, दस हज़ार उठाकर वो ब्रिटेन भेज दिया। ब्रिटेन वाले ने उस दस हज़ार से क्या किया, अब कोई सामान बनाया और लाकर भारत में बेच रहा है।
अब मेरे पास तो पैसे ही नहीं है ना, क्योंकि जो मेरे पैसे तो, तो तुम बाहर दे दिए, अब मैं खरीदूंगा कैसे। तो उस तरीके से भी धीरे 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 भारत की स्थिति और ख़राब होती चली गई, चरमराती चली गई, ठीक है। यहाँ पे ये देखने के लिए मिल जाता है। उन्नीस उन्नीस सौ बीस के बाद विकसित और पूंजीवादी देश में मंदी का दौर देखने के लिए मिला, ठीक है। जब 1920 का टाइम पीरियड शुरू होता है 1920 में, तो वहाँ से जो पूंजीवादी विकसित देश थे ना, वहाँ पे भी मंदी का दौर देखने के लिए मिलता है। कई जो विचारक थे, कई सारे विचारधारा के जो लोग थे, उन्होंने क्या माना कि जो उपनिवेशवाद के कारण ही भारत के ऊपर में अकाल की स्थिति आई, पर ऐसा रियलिटी नहीं था। 1920 के अंदर में ये देखने के लिए मिला कि बहुत सारे देश जो विकसित थे, बहुत ज़्यादा भारत से कहीं हज़ार गुना आगे थे, वो भी उनके अंदर में भी इसकी मार की स्थिति झेलनी पड़ी, ठीक है। रीज़न क्या था कि वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट किए, उनके वहाँ पे भी अकाल की स्थिति बनती हुई दिखती है, ठीक है, समझ में आता है। उसके बाद ये सत्तर, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का टाइम पीरियड चल रहा होता है, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में कुछ समय के लिए भारत से आयात को रोक दिया जाता है, भारत से सामान नहीं मंगाया जाता है, ठीक है। जो राजस्व लिया जाता था, धन निकासी निकाला किया जाता था, उन सब पे रोक लगा दी जाती है ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। और उसके बाद भारत के अंदर में एक मौका मिलता है, ठीक है, इम्प्रूवमेंट का, ठीक है। जो भी इंडस्ट्रीज होती हैं, लघु उद्योग होते हैं या वो दीर्घ उद्योग होते हैं, वो सारे बढ़ने का मौका मिलता है, क्योंकि कोई कॉम्पिटिटिव कंपटीशन नहीं रहता है मार्केट के अंदर में, फिर वो बढ़ते हैं और वहीं पे विकास होते हुए भारत का दिखता है, ठीक है, समझ में आता है। ये मैंने आई होप सो आपको समझ में आएगा, मैंने बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करी है, ठीक है। यहाँ का इसका जो दूसरा पार्ट है आपको खुद बुक में से करना है पढ़कर, ठीक है, अच्छे से करना है। अगर ना समझ में आए तो आप कमेंट करना, फिर मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, समझ में आता है। अब इसको हम फटाफट रफ करते हैं और सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। दोस्तों ये जो MHI 05 है ना, वो बहुत ज़्यादा ह्यूज है, syllabus बहुत बड़ा है, इसके कारण से इसको मैं दो पार्ट में बांट के करवा रहा हूँ। अदरवाइज मैं पहले की जितनी वीडियो बनाया हूँ दो दो तीन तीन घंटे की, तो सबको एक पार्ट में ही करवाया हूँ। रीज़न ये था कि वो सारे जो क्वेश्चंस थे तो वो ईजी थे समझाना। इस वाले के अंदर में ना सारे क्वेश्चंस के पॉइंट्स बड़े बड़े बन रहे हैं, सब कुछ बड़े हैं, ठीक है, तो उसके कारण से इसको समझा पाना थोड़ा डिफिकल्ट हो जा रहा था, तो उसके कारण से इसको मैंने दो पार्ट में बांट दिया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन आ जाता है, हड़प्पाई नगरों की प्रमुख विशेषताओं पर चर्चा कीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं हड़प्पा नगर की बारे में। अगर आप हड़प्पा नगर के बारे में बात करोगे तो हड़प्पा नगर को, जो हड़प्पा सभ्यता था, उसको नगरीय सभ्यता के कारण से जाना जाता था। किस लिए जाना जाता था? तो नगरीय सभ्यता के कारण से, ठीक है। वो उसकी नगरीय सभ्यता सबसे इंपॉर्टेंट थी। आज भी आप दिल्ली में अगर रहते हो, कन्नाट प्लेस जाते हो या अलग अलग जगह जाते हो, ठीक है, जो सबसे विकसित एरिया भी है ना दिल्ली का, ठीक है, मुंबई का, उनकी भी नगरीय सभ्यता जो मैपिंग सिस्टम पूरा जो बनाया गया ना वहाँ का पीडब्ल्यूडी द्वारा, एमसीडी द्वारा या फिर जो भी लोकल गवर्नमेंट द्वारा बनाया गया, वो हड़प्पा सभ्यता से मैच नहीं करता, उसके कंपटीशन में भी नहीं है, आप ये मान के चल सकते हो, ठीक है। इतना विकसित हड़प्पा सभ्यता का नगरीय सभ्यता था। जो प्रमुख स्थल के तौर पे जाने जाते हैं हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगन, धोलावीरा, ये प्रमुख स्थल के तौर पे जाने गए, ठीक है, प्रमुख स्थल।
आप अपना नोटबुक लेकर बैठें जिससे जो भी मैं बोल रहा हूँ आप उसको लिख भी सकें, ठीक है। सब कुछ लिखने में बनता नहीं कई बार, तो आप उसको लिख भी सकें। तो प्रमुख स्थल के तौर पे कौन कौन से जाने गए? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगन और धोलावीरा, लोथल, बहुत सारे थे, पर हम यहाँ पे चार पांच नाम के बारे में बात करते हैं, ठीक है। नगर का उद्भव का मेन मोटिव क्या होता? नगर नगर जो उद्भव हुआ, नगरीकरण जो हुआ, उसका सबसे मेन रीजन माना गया व्यापार, ठीक है। व्यापार के कारण से नगर का उद्भव हुआ, ठीक है। विलासिता की वस्तुओं के लिए आयात किया जाता था, दूसरे जगह से मंगाया जाता था या दूसरे जगह भेजा जाता था, ठीक है, आयात किया जाता था। क्या चीज़? विलासिता की वस्तु है, लग्जरी आइटम्स जो होती हैं, लग्जरी गुड्स होते हैं, मनके हो गए, सोने चांदी हो गए, ठीक है, मृत भांड हो गए, तो ये सारी जो बड़ी बड़ी चीज़ें होती थी अलग अलग जगह से, जो ये भारत में अवेलेबल नहीं था, तो हम दूसरी जगह से देखते हैं कि इसके प्रमाण मिलते हैं कि दूसरी जगह से लाया जाता था। विलासिता की वस्तु है, लग्जरी आइटम्स, ठीक है। हड़प्पाई कारीगर, जो हड़प्पाई कारीगर होते थे, कारीगर मतलब कौन? जिसको किसी तरह का टैलेंट है, जैसे मान लो शिल्प वाला, शिल्प जो नक्काशी कर सकता था, मूर्तियाँ बना सकता था, ठीक है, मोहरे बना सकता था, सिक्के बना सकता था, ठीक है, आ, सिलाई कर सकता था, बुनाई कर सकता था, पेंटिंग कर सकता था, ठीक है, अभिलेख लिख सकता था। तो इन सब चीज़ों के जो कलाकार थे वो नगरों में प्रमुख रूप से उपलब्ध थे, ठीक है। आज भी अगर आप दिल्ली में रहते हो तो यहाँ पे आपको राजमिस्त्री हो गया, हर तरह की जो सुविधाएं आपको मिल जाएंगी, प्लम्बर से लेकर वो चीज़ें। पर अगर आप मान लो ग्रामीण इलाके में जाके रहते हो, ठीक है, ग्रामीण दूर दराज इलाके में रहते हो, तो वहाँ पे हर तरह की सुविधाएं मिलना इम्पॉसिबल हो जाता है, पॉसिबल नहीं होता। तो कारीगर, ठीक है, कारीगर कारीगर उपलब्ध थे यहाँ पे नगरों के अंदर में, ठीक है। यहाँ पे आप बात करोगे जो यहाँ पे नगर बने हुए थे, नगर टोटल दो पार्टों में डिवाइड थे। नगर जो थे, नगर दो भागों में डिवाइड थे, ठीक है, दो भाग में बटे हुए थे। कौन कौन से दो भाग थे? तो दुर्ग हो गया और दूसरा निचला शहर, ठीक है, दुर्ग और निचला शहर में बंधे हुए थे। इनके अंदर में क्या था? किलेबंदी थी, ठीक है, किलेबंदी हो रखी थी इनकी। किलेबंदी मतलब क्या? मान लो ये मेरा घर है और इसके चारों तरफ से बिल्डिंग की बड़ी बड़ी हाइट की वो मैंने इमारत घेर दी। रीज़न क्या होता था? सुरक्षा के पर्पज से इसको घेरा जाता था, ठीक है, कि किसी तरह का दुर्गामी हमला ना हो, ठीक है, तो इसके पर्पज से यहाँ पे देखा देखने के लिए मिल जाता है कि वो घेरे होते थे, ठीक है। दुर्ग जो था, जो दुर्ग शहर होता था वो हमेशा ऊंचाई पे बना होता था, ठीक है, दुर्ग शहर ऊंचाई पे बना होता था। निचला शहर नाम से ही पता चलता है कि वो निचले इलाके में बने होते थे, ठीक है। नगर के अंदर में साफ सफाई का बेहतरीन इंतजाम था, ठीक है, सफाई का बेहतरीन इंतजाम था। रीज़न क्या होता था कि यहाँ पे साफ सफाई के विशेष प्रबंध किए जाते थे, जिसके कारण से यहाँ पे साफ सफाई की व्यवस्था देखने के लिए मिलती है, ठीक है। चारों तरफ से किलेबंदी होती है, मैंने बता दिया आपको, साफ सफाई का प्रबंध था। जल निकासी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, जल निकासी।
जल निकासी, जल निकासी क्या हो गया? पानी का बहाव का निकलना। जैसे मान लो नालियाँ जो बनी होती थी, नालियाँ को जल निकासी के लिए क्या होता था, हौद का निर्माण किया जाता था। हौद मतलब होता है गड्ढा खोदना, ठीक है। और इस जैसे ये नाली आ रही है तो इस गड्ढे के अंदर में नाली का पानी इकट्ठा हो जाना। अगर मान लो ये गड्ढा भर गया तो इसको डाइवर्ट कर देना और दूसरा हौद खोदना, इसके अंदर में पानी भर जाना। वापस ये वाला हौद अगर भर गया तो इस वाले हौद को, पहले वाले हौद को वापस से खाली कर देना और इसके अंदर में पानी भरना। तो इस तरह से नाली निकासी, जल निकासी की प्रणाली रखी गई थी। मैं दिल्ली में रहता हूँ, जिस जगह पर रहता हूँ बुराड़ी, नियर बाई बुराड़ी, यहाँ पे हमारे इधर जल निकासी की प्रणाली नहीं बनाई गई है, ठीक है। यहाँ पे इतनी सारी गवर्नमेंट आती है, इवन कैपिटल है, ठीक है, बट सही प्रणाली जो सुचारू रूप से काम कर सके, ठीक है। इवन दिल्ली मुंबई के अंदर में जल निकासी नहीं है। बारिश अगर आपका दस मिनट की बारिश हो जाए दिल्ली मुंबई के जैसे शहरों के अंदर में, तो पूरी तरफ वाटर लॉकिंग हो जाता है, पानी भर जाता है। रीज़न क्या है कि जल निकासी प्रणाली नहीं थी। पर हड़प्पा सभ्यता सोचो, इतनी पुरानी सभ्यता है, ठीक है, सबसे प्राचीन सभ्यताओं में से एक है हड़प्पा सभ्यता, वहाँ पे जल निकासी की प्रणाली बनाई गई थी। जो नालियाँ होती थी सारी वो ढकी हुई होती थी, ठीक है, नालियाँ जो होती थी ढकी हुई होती थी। उसका एक रीज़न क्या था कि जिससे नालियों के अंदर में गंदगी ना हो। आप अक्सर देखते होगे जो अपने आसपास में, अगर कोई आपके घर के आसपास में नाला हो, नाली हो, तो आप उसमें देखोगे कि वहाँ पे पन्नी, अलग अलग तरह के दूध के पैकेट, इसके पैकेट, उसके पैकेट, ठीक है, गिलास, पन्नी वन्नी सब कुछ उस नाली के अंदर में आ जाता है, जिसके कारण से वो जाम हो जाता है, ठीक है। फिर उसका साफ सफाई करने वाले एमसीडी वाले नहीं आते, ठीक है। तो ये नाली ढकी अगर रहेगी, सही तरीके से उसको रख रखाव किया जाएगा, तो उसके अंदर में वो गंदगी नहीं होगी और वो पानी आएगा और चलता जाएगा। हम भी क्या करते हैं, कई बार ना उसके अंदर में फेंक देते हैं नाली के अंदर में कूड़ा वूड़ा, तो उसके कारण से भी जाम होता है। तो यहाँ पे नालियाँ जो होती थी ढकी हुई होती थी, जल निकासी प्रणाली का उपयोग सही तरीके से किया गया था। सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, ठीक है, जो सड़कें हुआ करती थी, ठीक है, एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। जो सड़कें होते थे वो ग्रिड पद्धति पर आधारित थे, ठीक है। ग्रिड पद्धति क्या होता है, इस तरह के जो मैथमेटिक्स वाली बुक होती है ना इस तरह की, तो ये ग्रिड पद्धति पर आधारित सड़कें बनाई गई थी, ठीक है। कच्ची ईंटों का उपयोग किया जाता था, जो बेस बनाया जाता है, घर का बेस बनाया जाता है, उसमें कच्ची ईंटों का उपयोग किया जाता था। घर के बाहर चबूतरों का निर्माण करवाया जाता था, पक्की ईंटों से सड़कों का निर्माण करवाया जाता था, ठीक है। घर बनाने के लिए चबूतरों का निर्माण करवाना आवश्यक था। घर की जो चौखट हुआ करता था, घर का मेन गेट चौखट हुआ करता था, वो थोड़ा सा ऊंचा रखा जाता था। उनकी खुद की अपनी आस्थाएं थी, ठीक है, उनके खुद के कुछ बिलीव थे, उसके कारण से ऐसा किया जाता था, ठीक है। समझ में आता है सेकंड क्वेश्चन, हमारा सेकंड क्वेश्चन क्लियर हो जाता है। अब हम थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं, ठीक। इसको पहले रफ कर लेते हैं दोस्तों, जिससे हमें समझ में आए। थर्ड क्वेश्चन की अगर हम बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे कहा जाता है दो वर्ड हैं जो आपको समझना है। अगर आप वो दो वर्ड को समझ जाते हो तो आपको क्वेश्चन ईजी हो जाएगा, ठीक है। दो सेकंड मैं यहाँ पे टाइम लेता हूँ आपका और इसको रफ करके फिर मैं आपको समझाता हूँ।
दोस्तों जो भी आपके दोस्त हों, अगर वो किसी कोर्स के लिए पढ़ रहे हैं, किसी भी कॉलेज से, किसी भी कोर्स के इनरोलमेंट कर रखे हैं, Delhi University से हो, IGNOU से हो, तो आप उन्हें हमारे चैनल का लिंक सजेस्ट कर सकते हैं। रीज़न क्या है कि हमारे चैनल पे ऑलमोस्ट 700 से प्लस वीडियोज़ हैं और अलग अलग कोर्स की वीडियो अवेलेबल हैं, तो आप उनकी हेल्प हो सकती है। तो अपने दोस्तों को ज़रूर वीडियो का लिंक शेयर करें, ठीक है। और अगर आपको वीडियो से समझ में आ रहा है, ठीक है, तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर हमारे ना जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उस पर भी अटैक किया करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिले, हमारी पूरी टीम को अच्छा फील हो, ठीक है। चलिए हम तीसरा क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन आ जाता है, किस प्रकार से अग्रहार, ठीक है, अग्रहार। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है अग्रहार तथा ब्राह्मण, ठीक है, किस प्रकार से अग्रहार तथा ब्राह्मण अनुदान दक्षिण भारत में कृषि विस्तार में सहायक हुए। यहाँ पे तीन चीज़ है जो फोकस करना है इस वीक इस क्वेश्चन में। पहला तो दो वर्ड आ जाते हैं, अग्रहार और ब्राह्मण, इसको एक कर लेते हैं। अनुदान यहाँ पे आ जाता है, अनुदान मतलब होता है दान करना, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है कृषि विस्तार में सहायक, मतलब ये जो चीज़ें दो वर्ड जो इसका यूज़ कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं कृषि विस्तार में सहायता करती थी या नहीं करती थी, इसके कारण से पूछा गया। अगर मान लो आपको पेपर करते समय इस वर्ड के बारे में नहीं पता तो अब मैं आपको बताऊं, <laughs> ब्राह्मदेय मतलब क्या होता है, ब्राह्मणों को दिया गया जमीन। ब्राह्मदेय मतलब ब्राह्मणों को दिया गया दान, ठीक है। ब्राह्मण मतलब ब्राह्मण, दे मतलब देना, ब्राह्मणों को दिया गया दान। अग्रहार मतलब होता है एक तरह का एडवांस में चीज़ें देना, ठीक है, अग्रहार, ठीक है, किसी को दान दे देना, भैया ये लोग काम कर ले यार, रख ले, ठीक है, किसी को भी दे देना। यहाँ पे कोई ब्राह्मण पर्टिकुलर ब्राह्मण नहीं, ठीक है, खेती के लिए किसी और चीज़ के लिए उसके बाद उसको देना, ठीक है। तो दक्षिण भारत के अंदर में सर्वोच्च दान को अग्रहार या फिर ब्राह्मण कहा गया, ठीक है। मेरे फादर भी मुझे कहते हैं कि जो सबसे बड़ा दान है ब्रह्म दान होता है, ठीक है, ब्राह्मण को दान करना, गाय का दान करना सबसे बड़ा दान के तौर पे जाना जाता है, ठीक है। तो ब्राह्मणों को कुछ खिलाना पिलाना हमारे सभ्यता के अंदर में ही है, ठीक है। हम सनातन संस्कृति को अगर हम माने तो हमारे शुरू से संस्कृति के अंदर में ही है कि हम ब्राह्मणों को खिलाते पिलाते हैं, ब्राह्मणों को हम दक्षिणा देते हैं, दान देते हैं, ठीक है, ये रीज़न होता है, ठीक है। तो यहाँ पर <clears throat> जो बात की जाती है अग्रहार और ब्राह्मण के बारे में बात की जाती है और इसको कहा जाता है कि सर्वोच्च दान के तौर पे जाना गया, ठीक है, सर्वोच्च दान के तौर पे जाना गया। और इसका देने का रीजन क्या होता था, जो शासक होता था ना, शासक मतलब कौन, ठीक है, शासक मतलब राजा, ठीक है। राजा अगर कोई युद्ध जीत गया, ठीक है, राजा कोई राजा कोई अगर युद्ध जीत गया तो वो क्या करता था, राजा अगर कोई युद्ध जीत गया तो वो युद्ध के बाद जो ब्राह्मण हुआ करते थे उनको भूमि का दान करता था, ठीक है, भू का दान करता था। भूमि का दान करना मतलब क्या, जमीन का खेती का टुकड़ा दान कर देना, खेत का टुकड़ा दान कर देना। उसको दान करने के बाद ये रीजन क्या होता था कि जो जमीन का टुकड़ा दान किया गया उसके लिए कंडीशन होती थी। कंडीशन क्या होती थी कि जो भी जमीन का टुकड़ा दान करेगा वो कृषि योग्य भूमि होनी चाहिए, ठीक है, कृषि योग्य भूमि होनी चाहिए। अगर मान लो खेती योग्य भूमि नहीं है तो फायदा नहीं है। और अगर मान लो सपोज करो यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं, मेरे पास एक ज़मीन का टुकड़ा है, मैं उस पर खेती नहीं करता, मैं राजा हूँ, अब मैं खेती करने क्यों जाऊँ भाई, किंग हूँ मैं, क्यों जाऊँ खेती करने।
पर उस खेत में अगर मैं खेती नहीं कर रहा तो क्या पड़ा है, खाली पड़ा है, बंजर पड़ा है, पर वो कृषि योग्य भूमि है, वहाँ पे खेती किया जा सकता है। अब मेरा बेनिफिट क्या है उसको लेकर? कोई बेनिफिट नहीं है क्योंकि ऐसी खाली पड़ा हुआ है। अगर मैं <clears throat> ये वाले टुकड़े को, छोटा सा टुकड़े को दान दे देता हूँ किसी को, किसी ब्राह्मण को, किसी को दान दे दिया, तो शर्त क्या है भैया कि कृषि योग्य भूमि है, उस पर आप कृषि करोगे। तो उसने खेती किया, खेती करने के बाद जो फसल होगा तो हम फसल पे क्या लगाएंगे, टैक्स लगाएंगे कि जितना फसल होगा उस पर हम टैक्स लगाएंगे। और वो टैक्स किसको पे करेगा, तो राजा को, सरकार को पे करेगा। सरकार कौन है, मैं। तो भाई पैसा किसको मिलेगा, हमें मिलेगा, तो प्रॉफिट हुआ ना हमारा। तो राजा इस तरीके से करता था, ठीक है। वो क्या कहता था, भाई जमीन तो मेरी है, पूरा पूरा जो जिस जगह पे रह रहे हो तो मेरा ही है, मेरा ही हक है, ठीक है, पर मैं इसमें से आपको ये टुकड़ा दे रहा हूँ, ठीक है, इस पर आप खेती करो और जो टैक्स होगा वो आप मुझे पे करना, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे चलता था, ठीक है, समझ में आता है। जैसे हमारी आज के समय में एग्जाम्पल हो गए तो इंडियन गवर्नमेंट भी क्या करती है, हमें कई तरह के लाभ देती है, ठीक है, बिजनेस करने के लिए, व्यापार करने के लिए हमें ऑफर देती है कि आप क्या करो, लोन ले लो, <clears throat> लोन ले लो, लोन पे एजुकेशन ले लो, बिजनेस लोन ले लो, ठीक है, होम लोन ले लो, और वो हमें देती है कम ब्याज दर पे या फिर बिना ब्याज दर के दे देती है। बाद में जब हमारा बिजनेस अगर सक्सेसफुल हुआ तो हम उसको टैक्स पे करेंगे, ठीक है, इंटरेस्ट पे करेंगे, तो उस तरीके से <coughs> वो चीज़ें चलती हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो ये तो यहाँ पे जो राजा होता था अगर युद्ध जीत जाता था तो वो भूमि का दान करता था, भूमि कृषि योग्य होनी चाहिए थी, और उससे क्या आता था, राजस्व आता था, ठीक है, कर आता था, टैक्स आता था, जिसका उसको बेनिफिट मिलता था, ठीक है। और राजस्व के अंदर में छूट दी जाती थी। अगर मान लो वो बंदा फिर भी लेने के लिए तैयार नहीं, भैया मैं क्यों लूँ यार, मुझे खेती करना नहीं है, तो राजा बोलता था चल काम कर यार, बाकी सबसे मैं चार रुपये ले रहा हूँ टैक्स, तू मुझे तीन ही रुपये दे दियो, तुझे एक रुपये का छूट दिया, जा ऐस कर। भूमि और कृषि का प्रबंधन का अधिकार दिया जाता था, ठीक है, उसको रख रखाव देखभाल का स्वामित्व का अधिकार दिया जाता था। जिसको भी वो दान कर रहा है राजा, उसके पास टोटल अधिकार, राइट, सारे जो राइट्स होते थे, ठीक है, उसको मिल जाता था, उस बंदे के पास राइट्स आ जाते थे, ठीक है, समझ में आता है। ब्राह्मण अनुदान क्षेत्र गैर ब्राह्मण कृषि श्रमिक सेवा कर्मियों का निवास करते थे। जो ब्राह्मण देन अनुदान था, ब्राह्मण अनुदान था, ऐसा नहीं था कि सिर्फ ब्राह्मणों को दिया जाएगा, कंपलसरी नहीं था, पर इसके अंदर में गैर ब्राह्मण कृषि श्रमिक, जो कृषि करने योग्य जो श्रमिक हैं या कृषि करते थे या सेवाकर्मी हैं, उनको भी इसको दिया जाता था, दान दिया जाता था, ठीक है, समझ में आता है। कृषि विस्तार के लिए, कृषि क्षेत्र का विस्तार हो उसके लिए अनुदान दिया जाता था। अगर मान लो यहाँ पर कृषि क्षेत्र का विस्तार कैसे होगा, कई सारे कोई बच्चों को क्वेश्चन बने, तो ये मेरी ज़मीन है, पहले इतने ही खेत में खेती होती थी, बाकी इतना जो ज़मीन था वो बंजर पड़ा हुआ था। अब मैंने ये छोटा सा टुकड़ा दे दिया एक बंदे को, इधर से एक और टुकड़ा दे दिया, इधर से एक और टुकड़ा दे दिया, इधर से एक और टुकड़ा दे दिया, तो अब ये आधा ज़मीन क्या हो गया, कृषि योग्य हो गया, और आधा ज़मीन खाली मेरे लिए पड़ी रह गई। तो ये जो आधा जो ज़मीन मैंने दिया है ना, उसका तो फायदा हुआ ना, उसका क्यों क्या मुझे मिलेगा, टैक्स मिलेगा। मैंने थोड़ा सा टैक्स भी कम कर दिया कि भैया तुम्हें तीन ही रुपये देना है, बाकी सब चार रुपये दे रहे हैं तो तीन रुपये देना, तो तीन बंदे को दिया तो तीन तीन नौ रुपये तो ऐसे ही मेरा टैक्स आ गया ना। तो ये कृषि विस्तार के अंदर में सहायता मिला। और उस बंदे को हमने कृषि योग्य भूमि दिया है तो उसके कारण से वो खेती करेगा, उसको बेचेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि कृषि को बहुत महान माना जाता था। आज के समय में क्या है, लोग अपना खेत बेच बेच के अलग अलग चीज़ें खरीदते हैं, करते हैं, बट किसी टाइम पर कृषि को सबसे महान चीज़ माना जाता था तो उसको कभी बेचा नहीं जाता था, ठीक है। समझ में आता है? ये वाला क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। हम अगले चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और इंपॉर्टेंट है चौथा क्वेश्चन दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो श्रेणी की बात कर रहे हैं ना, कृषकों की विभिन्न विभिन्न श्रेणियाँ, ठीक है, यहाँ पे दो श्रेणियाँ आती हैं प्रमुख श्रेणी, ठीक है, उन दो श्रेणी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दो श्रेणी आता है। यहाँ पे चौथा क्वेश्चन आपका बनता है, मध्यकाल में विभिन्न श्रेणियां कृषकों के विगमानताओं की चर्चा कीजिए, ठीक है। यहाँ पे विभिन्न श्रेणियां मतलब क्या, दो से तीन श्रेणियां बनकर आती हैं कृषकों की, कृषक मतलब फार्मर का, ठीक है। तो प्रमुख दो श्रेणी थी, दो श्रेणी कौन कौन सी थी प्रमुख, उसके बारे में मैं बात करूं तो यहाँ पे पहला जो श्रेणी आता है उसको हम खुदकस्त कहते हैं। यहाँ पे हम क्या कहते हैं, खुद कास्त, खुद कास्त। दूसरा जो श्रेणी आता है उसको हम कहते हैं पाही कास्त, ठीक है, पाही कास्त। यहाँ पे दूसरे श्रेणी को यहाँ पे हम पाही कास्त कहते हैं, ठीक है, समझ में आता है। दूसरा श्रेणी हो गया पाही कास्त, या एक श्रेणी खुद कास्त, दूसरा श्रेणी पाही कास्त। आपको ध्यान से समझना है। मुगल के जो मुगल के सरकारी दस्तावेज थे इसको मालिक जमीन के नाम से जाना गया, ठीक है, मालिक ए जमीन मतलब क्या, जमीन के ऊपर में मालिकाना हक, ठीक है। राजस्थान के अंदर में गारूहला के नाम से जाना गया, गारू हाला, ठीक है, राजस्थान के अंदर में गारूहला या फिर गावेती कहा गया इनको, ठीक है। खुदा कस्त को मुगल शासन, मुगल जो किताबें मिली हैं, सरकारी दस्तावेज मिले हैं, उसके अंदर मालिक के ज़मीन के नाम से जाना गया, जिसमें ज़मीन का मालिक कहना, कहने का मतलब, ठीक है। दूसरा यहाँ पे राजस्थान के अंदर में गारूहला या फिर गारूहला या फिर गावेती के नाम से इनको जाना गया, ठीक है। अगर महाराष्ट्र की बात करो तो महाराष्ट्र में मिरासी या फिर अलवाहिक कहा गया, ठीक है, महाराष्ट्र में मिरासी या फिर अलवाहिक के नाम से इनको जाना गया। ये खेतिहर कृषक थे, खेतिहर मतलब खेतीबाड़ी करने वाले कृषक थे, किसान थे, इनको किसान के तौर पे देखा गया। खेतीबाड़ी के लिए वो गाँव में ही निवास करते थे। इनका निवास स्थान क्या होता था, जहाँ पर खेत है वहीं पर ये निवास करते थे, ठीक है, समझ में आता है।
यहाँ पे आ जाता है कि भू क्षेत्र के स्वामी थे, अपने आप को ये भू क्षेत्र के स्वामी बताते थे, ठीक है, ये अपने आप को ज़मीन के मालिक बताते थे, भू स्वामी का मालिक बताते थे। भू पर स्वामी स्थायी अधिकार था, ठीक है। स्थायी अधिकार का मतलब क्या कि इनका परमानेंट अधिकार था, राइट था, इसका कोई छीन नहीं सकता था, ठीक है। अपनी संपत्ति को बेचने का अधिकार था, संपत्ति को बेचने खरीदने का अधिकार इनको मिल जाता था। अगर वो स्वामी हैं, जमीन के मालिक हैं, तो संपत्ति को अपनी मर्जी से बेच खरीद सकते थे, ठीक है, समझ में आता है। पट्टा के स्वामी थे। पट्टा मतलब क्या, किसी को अगर मान लो मुझे अपनी खेत पे खुद खेती नहीं करना, मैं कर नहीं पा रहा हूँ, किसी तरह से असमर्थ हूँ, तो मैं यहाँ पे ये कर सकता हूँ कि भैया तुम मेरे ज़मीन पे खेती कर लो, तो हम पट्टा के यहाँ पे पट्टा का अधिकार देने मिल जाता है, ठीक है, पट्टा का अधिकार समझ में आता है। पुरुष में वंशानुगत आधार पे चीज़ें चल रही थी। वंशानुगत, वंशानुगत क्या हो जाता है कि मेरे बाद मेरा बच्चा बनेगा, उसके बाद उसका बच्चा बनेगा, उसके बाद उसका लड़का बनेगा, तो इस तरह से वंशानुगत, यहाँ पे किसी तीसरे को रोल नहीं मिलता था, ठीक है। अगर वो मुझे मिला है ज़मीन, ठीक है, खुदा कस्त खुद कस्त मैं, अगर मुझे मिला है ज़मीन तो वो मेरे बच्चे को ही मिलेगा, उसके बाद उसके बच्चे को ही मिलेगा, किसी तीसरे का रोल यहाँ पे, बाहर वाले बंदे का रोल यहाँ पे नहीं आता है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे खुद कस्त वाले में ये हो जाता है। अगर हम पाही कस्त वाले की बात करें, ठीक है, दो श्रेणियाँ, तीन श्रेणी होती है टोटली, पर यहाँ पे दो मेन आ जाती है, खुदकस्त और पाईकस्त। अगर इंडिविजुअली भी पूछा जाए ना तो आप इन पॉइंट्स को याद रखना, उसके बाद आप अच्छे से लिख पाओगे और नंबर अच्छे मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे पाईकस्त के अंदर में क्या हो जाता है कि कृषकों का दूसरा वर्ग पाही या फिर ऊपरी कहा जाता था। पाही का मतलब क्या होता है, ऊपरी, ठीक है, पाही का मतलब होता है ऊपरी, और ये कृषक का दूसरा वर्ग था, ठीक है, ये दूसरा वर्ग था, ये दूसरे वर्ग के तौर पर जाना गया, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है कि दूसरे गांव में जाकर कृषि करते थे। जैसे ये वाले पहले वाले खुदकस्त क्या थे, उसी गांव में निवास करते थे, वहीं पे इनकी खेती होती थी, पर ये दूसरे गांव में निवास करते थे, ठीक है, दूर जाकर, दूर दराज में जा जाकर ये खेती करते थे, निवास, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आता है कि वो अस्थाई झोपड़ियाँ नहीं थी होती थी। अगर वो मान लो उस गांव में भी गए ना रहने के लिए, तो इनके पास अस्थाई झोपड़ियाँ होती थी, एक परमानेंट घर नहीं होता था रहने के लिए। आज यहाँ पर है, कल वहाँ पर है, इसके कारण से वो अस्थाई झोपड़ियाँ बनाते थे। अपने परिवार के श्रम उपयोग करते थे, जितने भी लोग होते थे उनके उपयोग से, उनकी मदद से, हेल्प से उस श्रम का कार्य करते थे, मेहनत का कार्य करते थे, अपने खेत में वो खुद ही कार्य किया करते थे, ठीक है। खुदकस्त किसान जो थे वो किराए पर जमीन लेकर खेती करते थे, ठीक है। खुदकस्त किसान जो हुआ करते थे वो क्या करते थे, किराए पे ले लिए ज़मीन, ठीक है, किराए पर ज़मीन लेकर वो खेती बाड़ी किया करते थे, ठीक है, समझ में आता है। उनके, उनको मालिक ज़मीन के तौर पे नहीं जाना जाता था। मालिक ज़मीन मतलब क्या, वो ज़मीन के मालिक नहीं होते थे, ठीक है, उन्होंने किराए पे लिया या फिर उन्होंने किसी से मांग लिया, इस तरीके से वो खेती करते थे, या किसी ने उन्हें बटैया दिया, पटैया दिया। जैसे आप मान लो यहाँ पे पट्टा पे लगाया ना, यहाँ पे पट्टा पे लगाया, तो जिस व्यक्ति ने उसको पट्टा पे लिया है वो क्या कहलाएगा, पाहीकस्त कहलाएगा। अगर उसके पास कोई ज़मीन नहीं है तो उस, या फिर वो किसी ज़मीन का स्वामी नहीं है तो वो पाहीकस्त कहलाएगा, ठीक है। पाहीकस्त मतलब ऊपरी हो जाता है, वो दूसरे वर्ग, दूसरे वर्ग से संबंध करते थे कृषक के, ठीक है, वो दूसरी जगह पर निवास करते थे, उसी गाँव में निवास नहीं करते थे।
ठीक है, कृषक समूह का वर्ग था। ठीक है, स्थायी और <coughs> लंबी अवधि के लिए भू पर वो अधिकार करते थे। अब जैसे मान लो साल भर के लिए फसल में उगा रहा हूँ, पाँच साल के लिए, साल भर के लिए, तो साल भर का जो पूरा रेंट रहेगा या वो रहेगा उसने मुझे खेत का दे दिया और वो साल भर के लिए खेत उसका हो गया, वो कुछ नहीं कर सकता। ठीक है, मैं कुछ नहीं कर सकता भले ही खेत मेरा क्यों ना हो। ठीक है, यहाँ पे तीसरा वर्ग के बारे में भी बात करें, यहाँ पे जो तीसरा वर्ग आता है उसको मुजारा कहा जाता है। ठीक है, तीसरे वर्ग को यहाँ पे मुजारा के नाम से जाना गया। ठीक है, तीसरे वर्ग को मुजा मुजारा के नाम से जाना गया। ये जोत नहीं बेच सकते थे। अगर मान लो इन्होंने कुछ बेचा, खरीद, बोया है तो उसका जो जोत होता था उसको ये बेचने का अधिकार इनके पास नहीं होता था। ठीक है दोस्तों, ये समझ में आता है। यहाँ पे चौथा क्वेश्चन हमारा इस तरह से खत्म हो जाता है। अब हम अगले पांचवा क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे हम पांचवें क्वेश्चन की बात करें तो पांचवा क्वेश्चन को हम यहाँ पे छोड़ेंगे क्योंकि यहाँ पे आपका निबंध लिखने, टिप्पणी लिखने वाला है। ठीक है, यहाँ पे हम छठे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा छठा क्वेश्चन, मध्यकाल में मुद्रा व्यवस्था के विकास की चर्चा कीजिए। ये क्वेश्चन जो है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर जो इस ये इसके अंदर में जो पॉइंट्स बनते हैं बहुत अच्छे लगते हैं मुझे। ठीक है, सारे पॉइंट्स। तो यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा सा क्वेश्चन का आंसर बनता है इसका, हम इसको देखते हैं फटाफट। ठीक है, कहीं भी समझ में अगर ना आए दोस्तों ना तो कमेंट कर लीजिएगा फटाफट। ठीक है, और हमारे social media platform पे हमें जरूर फॉलो कीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी बुक्स के लिंक भी दिए हुए हैं। अगर आपको कोई बुक चाहिए हो एम एच आई मतलब MA History का, MHI05 का, तो आप वहाँ पे जाकर बुक भी ऑर्डर कर सकते हो। ठीक है, बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था सर कुछ बुक सजेस्ट कर दीजिए जिसके थ्रू हम पढ़ सकें। तो जो अभी इस समय IGNOU की जो बेस्ट बुक होती है, नॉर्मली बेस्ट तो नहीं कह सकते, पर जो IGNOU के लिए अच्छी बुक होती है पढ़ने के लिए नीरज पब्लिकेशंस की होती है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है कई सारे बुक्स का, नीरज पब्लिकेशंस का, तो आप वहाँ पर जाकर उसको परचेज भी कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे आ जाता है अगला क्वेश्चन आपका आ जाता है मध्यकाल में मुद्रा व्यवस्था का विकास की चर्चा कीजिए। तो जो मिडाइवल पीरियड था वहाँ पे मुद्रा व्यवस्था किस प्रकार का था, उसका विकास किस तरह से हुआ, इसके बारे में क्वेश्चन बनता है। ठीक है, यहाँ पे टोटली तीन चरणों में विकास होता है। ठीक है, यहाँ पे टोटल जो विकास यहाँ पे देखने के लिए मिलता है वो तीन स्टेप में मिलता है। फर्स्ट स्टेप के अंदर में हम सिंधु घाटी की सभ्यता की बात करते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं सिर्फ बताते जाता हूँ, आप ना समझिए। फर्स्ट स्टेप में सिंधु घाटी की सभ्यता, यहाँ पे माना गया सोने चांदी की धातुओं का उपयोग होता था मुद्राओं के तौर पर। ठीक है, गोल्ड का, सिल्वर का उपयोग होता था किस लिए, मुद्राओं के तौर पर। कीमती वस्तुओं का उपयोग होता था मुद्रा के तौर पे। जो भी कीमती वस्तुएं होती थी वहाँ के लोगों के पास, वो उसे एज अ मुद्रा के तौर पे यूज करते थे। ठीक है, पैसों के तौर पे उसका उपयोग किया जाता था। फर्स्ट स्टेज के अंदर में आ जाता है ऋग वैदिक काल। ठीक है, ऋग वैदिक काल। ठीक है, ऋग वैदिक आ जाता है फर्स्ट स्टेज के अंदर में ही। ऋग वैदिक के अंदर में कहा गया कि गाय, ऊंट, घोड़े, ठीक है, दास, ये सारे क्या होते थे, एक तरह से मुद्रा के तौर पे काम करते थे। ठीक है, मुद्रा के तौर पे कैसे, अगर मान लो मेरे पास पांच गाय है, मैं किसी मुसीबत में फंस गया तो मैं उसको बोलूंगा भैया मेरा गाय रख ले और मेरा मुझे जाने दे। ठीक है, या फिर मेरे ऊँट रख ले, मेरे घोड़े रख ले, मेरे दास है मेरे पास चार, मेरे मैंने इनको दास बना रखा है, आप इसको रख लो। ठीक है, आपने कई सारी जो हॉलीवुड की मूवी देखी होगी जि, जिसमें स्लेव सिस्टम के ऊपर में बना होगा, ठीक है, तो वहाँ पे इसका उपयोग भी किया जाता है, ठीक है, घोड़ा रख लेता था, इस तरह से चीज़ें चलती थी, तो यहाँ पे ये आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, समझ में आता है। ऋग्वैदिक काल के अंदर में कहा गया कि बिना छपे हुए चांदी के टुकड़ों का उपयोग किया जाता था, कोई सिक्का पर प्रॉपर सिक्के नहीं थे, ठीक है, जिसमें किसी तरह की छपाई हो या कुछ हो, इस तरह के कोई सिक्के के साक्ष्य नहीं मिलते हैं, पर बिना छपे हुए सिक्कों का उपयोग देखने के लिए मिलता है ऋग्वैदिक काल के अंतर्गत, ठीक है। यहाँ पे पहले ही चरण के अंदर में आता है बुद्ध युग, ठीक है। बुद्ध युग मतलब क्या, जब गौतम बुद्ध का शुरुआत होता है, बौद्ध युग आ जाता है, ठीक है, जब गौतम बुद्ध आते हैं तो उसको बौद्ध युग के तौर पर माना गया। और उस युग में भी जो छठा छठी छठ छठा ईसा पूर्व था, ठीक है, उस समय भी सिक्कों का, मुद्राओं का प्रचलन देखने के लिए मिलता है, जिसमें सबसे ज़्यादा विकास, व्यापार का विकास होना, ठीक है, व्यापार का विकास के लिए, और दूसरा क्या, आहत मुद्रा का प्रयोग देखने के लिए मिल जाता है। आहत बौद्ध युग के अंदर में ही मौर्य साम्राज्य यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता है, और मौर्य साम्राज्य के अंदर में सबसे ज़्यादा आहत सिक्कों का उपयोग किया गया। आहत मतलब क्या होता है, चोट पहुंचाना, ऐसे सिक्के जिससे चोट पहुंचाकर बनाया गया हो। ऐसा चोट पहुंचाना मतलब नहीं उसका दिल तोड़ दिया, ऐसा नहीं भाई, चोट पहुंचा के मतलब जिसको ठोक पीट कर खूब ठोक ठोक कर बनाया गया हो। आज के समय में जो सिक्के बनते क्या होते हैं कि उसकी प्लेटें डाली जाती हैं और मशीन से ना एक बार में ना डिज़ाइन डाल दिया जाता है कि इस डिज़ाइन के बनाने हैं, और वो एक बार में ना कट के सारे निकल के बाहर आ जाते हैं, ठीक है। पर पहले के टाइम पे क्या होता था कि सिक्के का उन्होंने लिया, एक पूरा मटेरियल लिया, और मटेरियल लेने के बाद जैसे सोना का बनाना है तो सोने का इतना बड़ा मटेरियल लिया, उसको क्या करे, अब आग में पका पका कर उसको ठोकेंगे पीटेंगे, फिर उसके ऊपर निशान बनाएंगे कि इस तरह का इसके ऊपर आकृति आनी चाहिए। तो वो जो ठोक पीट कर पूरा मेहनत करके बनाया गया ना, उसको आहत सिक्के कहा गया। तो बौद्ध काल के अंदर में देखा गया व्यापार में बढ़ोतरी हुई और आहत सिक्कों का प्रचलन बढ़ा, ठीक है। यहाँ पे कुषाण और गुप्त काल का भी हम बात करें तो यहाँ पे मुद्रा के क्षेत्र में उन्नति देखने के लिए मिलती है चरण फर्स्ट के अंदर में, कुषाण युग के अंदर में। सोने चांदी के सिक्कों का प्रयोग यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। गोल्ड और सिल्वर के कॉइन जो होते थे वो यहाँ पर मिलते हैं, ठीक है, गोल्ड और सिल्वर के कॉइन यहाँ पे उपयोग में दिखते हैं। उसके बाद में शहरी विकास और व्यापार पर निर्भर था, जो शहरीकरण था पूरी तरह से व्यापार पर निर्भर था और व्यापार के लिए मुद्रा का उपयोग किया जाने लगा, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अब सेकंड चरण की बात करें, मैंने जैसे बताया था यहाँ पे टोटल पूछा जा रहा है कि कितने मतलब चरणों में इसका हुआ, तो टोटल तीन चरणों में हम बात करें तो पहला चरण मैंने आपको बताया जिसमें हमने सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में बात करी, ऋग्वैदिक काल के बारे में बात किया, बौद्ध युग के बारे में बात किया, कुषाण और गुप्त काल के बारे में बात किया। तो टोटल पहले चरण में हमने चार टॉपिक क्लियर किए। सेकंड चरण के अंदर में बात करें तो कीमती वस्तुओं की जगह धातुओं ने ले ली। जैसे यहाँ पे सिंधु घाटी की सभ्यता में मैंने कहा, सिंधु घाटी की सभ्यता में कि कीमती वस्तुओं का उपयोग किया जाता था किसके लिए, विनिमय के लिए, ठीक है, वस्तु विनिमय के लिए, मतलब किसी चीज़ को चेंज करना हो तो भैया आप ना मेरा हार रख लो और अपना ये चीज़ दे दो, इस तरीके से चलता था। पर जब मुद्रा उपयोग होने लगा, ठीक है, सेकंड चरण के अंदर में, तो वहाँ पे जो कीमती वस्तुएं थे तो उसको एकदम रिप्लेस कर दिया मुद्रा ने, ठीक है, एकदम पूरी तरह से रिप्लेस करके मुद्रा का उपयोग बढ़ा, ठीक है। भुगतान के लिए भुगतान के लिए मुद्रा का उपयोग में बदलाव आया, ठीक है। जो ढंग होते थे भुगतान करने के, उसके ढंग, उसके में तरीकों में बदलाव आया। तरीकों में बदलाव किस प्रकार से आया? पहले क्या होता था, अगर मान लो आपने किसी व्यक्ति से उधार लिया है सामान, तो वो आपका कोई चीज़ ले लेगा, ठीक है। आपने अगर मान लो किसी से चावल लिया तो उसके बदले में आपको आटा देना पड़ेगा या चावल देना पड़ेगा, या फिर अपनी गाय रख लो, ऐसा रख लो, तो इस तरीके से प्रोसेस चलता था। पर जब ये मुद्रा का प्रचलन बढ़ा तो आप सामान के बदले में पैसे दे रहे हो, मुद्रा दे रहे हो, सोने चांदी दे रहे हो, तो इस तरीके से चलने लगा, ठीक है। तो थोड़ा सा जो भुगतान करने के तरीके थे उसमें बदलाव आया। नगद की जगह वस्तु विनिमय का प्रचलन बढ़ा, नगद की जगह वस्तु विनिमय, ठीक है। स्टार्टिंग में क्या था, सेकंड चरण में देखने के लिए मिलता है कि वस्तु विनिमय मतलब क्या, सामान का लेन देन। अगर मुझे M H M H I zero one की ज़रूरत है, मान लो मुझे MA History की फर्स्ट बुक की ज़रूरत है, मेरे पास फोर्थ बुक है, तो मैंने अपनी फोर्थ बुक उसे दी और फर्स्ट बुक ले ली, ठीक है। तो ये क्या हुआ, वस्तु का एक्सचेंज कर लिया। मेरे पास दाल है, मुझे चावल की ज़रूरत है, तो मैंने आपको दाल दे दिया, आपने मुझे चावल दे दिया, दोनों का काम निपट गया, ठीक है। इस तरह से वस्तु विनिमय हमने कर लिया। तो यहाँ पे आ, सोने चांदी का माध्यम से हो रहा था, मतलब ये वस्तु विनिमय का प्रचलन बढ़ता है, ठीक है। सोने सोना का विनिमय का माध्यम नहीं रहा, धीरे धीरे जो सोना का था प्रचलन घटता हुआ चला गया, चांदी का प्रचलन घटता हुआ चला गया। रीज़न ये क्या था कि जो धीरे धीरे जो लोग थे, व्यापारिक लोग थे, वो सोना चांदी को इकट्ठा करने लगे, क्योंकि वो समझ चुके थे बहुत बहुमूल्य चीज़ है, ठीक है, इसको इकट्ठा करना चाहिए। जब सरकार ने सोने के सिक्के चलाए तो उसको इकट्ठा करना शुरू कर दिया। सपोज करो आज की हमारी जो गवर्नमेंट है, करंट गवर्नमेंट, वो दस रुपये के सिक्के बनाती है। अचानक से पता चले आपको कि जो दस के सिक्के वो सोने के फॉर्म में आ रहे हैं, उसकी वैल्यू अगर आप कुछ खरीदने जाते हो तो उसकी वैल्यू तो दस ही रुपये है, पर अगर वो सोने के हिसाब से अगर नापो, उसको वजन करोगे, उसके हिसाब से देखोगे तो उसकी वैल्यू साठ हज़ार रुपये हो जाती है मान लो, या पचास हज़ार हो जाती है। तो आप बोलोगे यार अगर दस रुपये में मैं चीज़ खरीदूंगा फ़ायदा क्या, उसको मैं साठ हज़ार में बदलूंगा तो मेरा बेनिफिट है ना, ठीक है, कई लाख गुना ज़्यादा प्रॉफिट है मेरा, तो भाई मैं प्रॉफिट कमाऊंगा या लॉस कमाऊंगा। तो यहाँ पे ये चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। चरण थर्ड की हम बात करें, यहाँ पे तीसरे स्टेज की बात करें कि तीसरे स्टेज में मुद्रा का विस्तार किस प्रकार से हुआ, तो यहाँ पे दी जाता है अकबर के काल में बहुत ज़्यादा विकास देखने के लिए मिलता है मुद्रा के, मुद्राओं के अंदर में, जहाँ पे शेरशाह की मुद्रा पर आधारित थी, जो अकबर की नीति थी कई जगह पे, वो शेरशाह की मुद्रा पे आधारित थी, वो पहले से चलती हुई आ रही थी, उसी को अकबर ने उसको अपनाया और उसको आगे बढ़ाया। नई मुद्रा का प्रचलन किया गया अकबर के टाइम पे, मुगल सल्तनत के टाइम पर, ठीक है। असरफी या फिर मोहर, सोने सोने का रुपए और तांबे के भारी सिक्कों का उपयोग किया जाने लगा। असरफियाँ, ठीक है, जो असरफी वर्ड है उर्दू का वर्ड है, असरफी का, मोहरों का, ठीक है, सोने के सिक्के का, तांबे का उपयोग, तांबे के भारी सिक्कों का उपयोग मुगल सल्तनत के टाइम पर बढ़ा दिया गया, उपयोग किया जाने लगा, ठीक है। समझ में आता है। यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है दोस्तों। अब हम अपने सातवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
सातवां क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सातवां क्वेश्चन बन के आता है, औपनिवेशिक काल में व्यवसायीकरण के क्या सामाजिक आर्थिक प्रभाव थे। ठीक है, औपनिवेशिक काल के अंदर में व्यवसायीकरण के सामाजिक आर्थिक प्रभाव के बारे में हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो औपनिवेशिक काल के अंदर में व्यवसायीकरण क्या है, तो यहाँ पे ब्रिटिश शासन ने अपने फायदे के लिए किया। ठीक है, अब अब देखो कोई भी चीज़ अगर कोई किया करता है तो उसमें कहीं ना कहीं उसका अपना स्वार्थ होता है। तो औपनिवेशिकरण अंदर में व्यवसायीकरण जो किया गया, ठीक है, औपनिवेशिक काल के अंदर में व्यवसायीकरण किया गया, उस पर समाज के अंदर में प्रभाव क्या पड़ा, सामाजिक और आर्थिक। तो लोगों को ये समझ में आया कि इसका जो डायरेक्टली बेनिफिट है वो ब्रिटेन के लिए मिल रहा है। ठीक है, इसका जो बेनिफिट है वो किसको मिल रहा है, ब्रिटेन को मिल रहा है, ये लोगों को समझ में आया। ठीक है, इसको ईस्ट इंडिया कंपनी का बेनिफिट मिल रहा है। साथ साथ में ब्रिटेन के लिए आ, सस्ते खाद्य और कच्चे माल की आपूर्ति बढ़ी। ठीक है, अब जो ब्रिटेन था उसको क्या मिलता था, सस्ते, ठीक है, यहाँ पे सस्ते दामों पे, ठीक है, सस्ते दामों पे इनको कच्चे माल की आपूर्ति मिलने लगी। ठीक है, वह व्यापार में अन्य देशों से पिछड़ ना जाएं, इसको लेकर उन्होंने अपना कच्चे माल की जो मांग थी वो ज़्यादा बढ़ा दी। ठीक है, जिससे हम किसी से पिछड़ ना जाएं। ब्रिटेन ने उनके साथ प्रतिस्पर्धा में बने रहें। ठीक है, जो बाकी जो देश थे यूरोप की बाकी जो कंट्री थी उनके साथ में वो प्रतिस्पर्धा में रहे, इसके लिए उन्होंने क्या किया, भारत पे दबाव बनाया और यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें वो ब्रिटेन को लेके जाने लगे। धन निकासी जो मैंने अभी पहले बताया था वो सारी कुछ यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। आर्थिक मजबूरी और शारीरिक यातनाएं दी जाने लगी लोगों को, ठीक है, जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स पे करें। ठीक है, जैसे मान लो मुझे टैक्स पे करना है, मेरे पास उतने पैसे नहीं है, तो वो क्या करते थे, मानसिक रूप से उन्हें टॉर्चर करते थे, शारीरिक रूप से उन्हें टॉर्चर करते थे। ठीक है, उन्हें आर्थिक मजबूर बनाया जाता था जिससे वो जल्दी जल्दी पे करें। जैसे नील की खेती करते थे वो, तो नील की खेती के लिए क्या होता था, अगर आपने एक खेत में एक ही बार ही नील की खेती होती थी, वो उसके बाद वो एक बार अगर आपने नील की खेती कर ली ना तो खेत बंजर हो जाता था। पर अंग्रेज उन्हें दबाव बनाते थे नील की खेती करने के लिए। ठीक है, उन्हें ये कहा जाता था कि अगर आप नील की खेती करोगे तो जो ज़मीन है उसके आप मालिकाना हक दे देंगे हम आपको। अलग अलग तरह से उन्हें लालच दिया जाता था। और लोगों के पास जैसे खेती किया और खेती का उपज कम हुआ तो ब्रिटेन के लोग एक टारगेट रखते थे कि आपका इतना बड़ा खेत है तो इस खेत के अगर आप खेती कर रहे हो तो आपको इतना आप अनाज दोगे हमें या इतना नील दोगे, पर ये नहीं दे पाते थे। उसके कारण से क्या होता था, इनके ऊपर में टैक्स लगाए जाते थे, इनके ऊपर में केसेस किए जाते थे। ठीक है, तो उससे बचने के लिए क्या करते थे, साहूकारों की मदद लेते थे। और साहूकार भी ब्रिटेन से मिले होते थे, ईस्ट इंडिया कंपनी से मिले होते थे, जिसके कारण से इनके ऊपर कर्जाओं का भार जो होता था ना किसानों के ऊपर में बढ़ता चला जा रहा था। ठीक है, और बढ़ता चला गया। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने के लिए यहाँ पे मिलती हैं। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अग्रिम पैसे देकर नील की खेती, अफीम की खेती करवाई जाती थी। लोगों को एडवांस दे दिया जाता था। जैसे मान लो किसी को जरूरत है पैसे की, तो उसको बोलता था भाई ये ले पैसे यार, तू खेती करना, टेंशन मत ले, तू कर आराम से खेती। और बाद में अगर खेती में वो सक्सेसफुल नहीं हुए या फिर वो उतनी ज़्यादा अच्छी फसल उगा नहीं पाए, तो उसके कारण से उनको हर्जाना भरना पड़ता था, टैक्स भरना पड़ता था, उन पर जुर्माना लगता था, फाइन लगता था। ठीक है, समझ में आता है।
तो इस तरीके से पूरा ये चलता है। महाजनों का कार्य बढ़ाया उन्होंने, महाजनों ने कर्जा देने के लिए नियुक्त किया गया। पहले जैसे स्टार्टिंग में ब्रिटेन जब आया सत्ता के अंदर में, तो जो महाजन सब हुआ करते तो उनको उन्होंने उसके ऊपर पाबंदी लगाई, बहुत ज़्यादा सख्ती बरती थी, ठीक है। पर धीरे धीरे क्या किया ब्रिटेन ने, इन सबको आधिकारिक तौर पे जायज़ बताया और उसको यूज़ में लाया पूरी तरह से। यूज़ में लाने का रीज़न क्या था कि अगर महाजन सब जो होते थे या ज़मींदार सब होते थे वो क्या करते थे, कर्जा देते थे। अब कर्जा दे रहे हैं तो किसान ने लिया कर्जा, कर, किसान लिया कर्जा तो किसान के अंदर में कर्जा में डूब गया। अब किसान के पास पैसा नहीं है लौटाने के लिए, तो क्या करेगा, ज़बरदस्ती उसमें नील की खेती करेगा ही करेगा, ऑप्शन नहीं था। जैसे मान लो मेरे पास खेत है, मैंने बोल दिया मैं नील की खेती नहीं करूँगा, भाई नील की खेती नहीं करेगा तो करेगा कौन सी खेती। तो भैया मैं गया कर्जा लेने के लिए, कर्जा लेने के लिए गया तो बंदा इस तरीके से सेट होता था पहले से ही कि वो कर्जा आप चुका नहीं पाओ, ठीक है। धीरे धीरे आपको कर्जा की लत लगा देते थे। तो इस तरह से पूरा सिनेरियो चलता है। इसके लिए मैं कहूँगा आप ट्वेल्थ के अंदर में एक बुक, इंग्लिश की बुक के अंदर में इंडिगो चैप्टर है, ठीक है, जो गांधी जी के ऊपर में है, ठीक है। नील की खेती को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया गया है ट्वेल्थ के अंदर में। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके पास टाइम मिले ना तो इंडिगो जो चैप्टर है उसको ज़रूर पढ़िएगा। ट्वेल्थ के इंग्लिश बुक के अंदर में आपको ये चैप्टर मिल जाएगा। अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको बहुत सारी लर्निंग आपको याद होगी, वहाँ से देखने के लिए मिलेगा। नमक पे भी उनका अधिकार हो जाता है, जहाँ पे नमक नमक आंदोलन आपने सुना होगा गांधी जी वाला, ठीक है, तो वो भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे सामाजिक और आर्थिक पूरी तरह से प्रभाव पड़ता है, क्योंकि लोगों के पास अपने आर्थिक विकास करने का कोई जरिया नहीं बच रहा होता है, वो धीरे धीरे मंदी की मार झेल रहे होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें चल रही होती हैं, समझ में आता है। ये लोगों से क्या करते थे, उधार का जाल में फंसाते थे वो लोगों को, जिससे वो फंस जाए, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आठवां क्वेश्चन। पहले इसको रफ कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे जो आपका आठवां क्वेश्चन है दोस्तों, आठवां क्वेश्चन कहता है प्रारंभिक औपनिवेशिक वन नीति के प्रमुख व्यवसायिक हितों को प्रभावित ना संरक्षण की कल्पना को टिप्पणी कीजिए। जो स्टार्टिंग में जो औपनिवेशिक वन नीति थी उसकी प्रमुख व्यवसायिक हित क्या थे, ठीक है, हितों को प्रभावित ना थी, प्रभावित थी ना कि संरक्षण की परिकल्पना कीजिए। मतलब वो किस तरह की वन नीति थी, उसको किस तरह से प्रभावित किया जाता था, उसको संरक्षण करने का क्या तरीका था, इसको लेकर एक क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे मेन क्या था कि वो आठवां क्वेश्चन के अंदर में जो ये है प्रमुख व्यवसायिक वन नीति वाला, ठीक है, तो यहाँ पे जो अंग्रेजों के द्वारा कई तरह की वन नीतियाँ लाई गई, ठीक है, जिससे कटाई के ऊपर में अलग अलग तरह की पाबंदी लगाई गई। आपको पता होगा, आपने कई सारी मूवियों में देखा होगा, ठीक है, कि जो भारत से लकड़ी जो था वो ब्रिटेन में भेजा जाता था, ठीक है, यहाँ पे चंदन की लकड़ी, अलग अलग तरह की जो लकड़ी होती थी, खास लकड़ियाँ, उसको ब्रिटेन में ले जाया जाता था। ठीक है, और ले जाने के लिए उन्होंने रेल का भी निर्माण किया। तो अलग अलग तरीके से उन्होंने किया। तो उन्होंने क्या किया, एक तरह से व्यवसायिक हित के तौर पर किया। और भारत के अंदर में जंगलों की कटाई बहुत बड़ी मात्रा में किया जाने लगा और भारत के लोग जब उसको काटते थे तो उसके लिए उन्होंने अलग तरह के रूल रेगुलेशन बनाए, ठीक है, कि उनको काटने ना दिया जाए। तो ये सारी कुछ यहाँ पे देखने के लिए मिलती है दोस्तों। इस वाले क्वेश्चन को आप एक बार खुद घर पे स्टडी करना, बट नॉर्मली हमें एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में पांच ही क्वेश्चन पेपर सॉल्व, पांच क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। तो हम अगला क्वेश्चन को करते हैं जिससे ये वाला चीज़ें समझ में आए। यहाँ पे जो अगला क्वेश्चन आपका आ जाता है, नौवां क्वेश्चन, भारत की उन्नीस सौ इक्यानवे की प्रारंभ में आर्थिक सुधार की एक टिप्पणी कीजिए। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत की जो आर्थिक सुधार हुए उसके बारे में हमें बताना है। उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में भारत द्वारा एल पी जी, एल पी जी की नीति लाई गई। ठीक है, एल पी जी की नीति लाई गई जिसके अंदर में उदारीकरण, वैश्वीकरण, निजीकरण के बारे में बात की गई। ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में जो वित्त मंत्री थे वो डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, उनके द्वारा ये एल पी जी की नीति लाई गई थी। ठीक है, अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर में आर्थिक सुधार भारत के अंदर में कौन कौन से हुए थे इसके बारे में। तो फटाफट हम देखते हैं। पहला यहाँ पे आ जाता है औद्योगिक लाइसेंस की समाप्ति की गई थी। जो औद्योगिक लाइसेंस बांटे जाते थे ना उद्योगों को, उनको उसकी समाप्ति कर दी गई थी, वहाँ पे उसको एंड कर दिया गया था। ठीक है, दूसरा यहाँ पे आ जाता है आयात शुल्क में कमी की गई थी। जो हम आयात करते थे चीज़ों को, उसके जो शुल्क होते थे, ठीक है, उसको उन्होंने कम कर दिया, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा माल आयात कर सकें। ठीक है, विस्तार हो सके बाजार का। बाजार द्वारा विनिमय दर निर्धारण किया गया। विनिमय दर मतलब जो हम एक दूसरे से लेन देन करते थे उसके लिए एक प्रॉपर दर निर्धारित किया गया। ठीक है, विनिमय दर, विनिमय दर का निर्धारण किया गया। उसके बाद में आप देखोगे दोस्तों तो तृतीय क्षेत्र का सुधार हुआ। तृतीय क्षेत्र मतलब जैसे देखो कृषक, वित्तीय क्षेत्र में सुधार हुआ, तृतीय क्षेत्र नहीं सॉरी, वित्तीय क्षेत्र में सुधार हुआ। इकोनॉमिक आर्थिक तौर पे क्या हुआ, भारत के मजबूत होता हुआ चला गया। क्योंकि जब उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ, लाइसेंस खत्म कर दिया गया, हम आयात कर सकते थे ज़्यादा से ज़्यादा, उसका विनिमय दर को कम कर दिया गया। तब लोगों के पास मौका था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट कर सके, क्योंकि उनको बाहर से सामान मंगाने में रेट कम पड़ रहा था, उस पर जो विनिमय एक दूसरे से चेंज कर रहे थे, वस्तु चेंज करते थे, उस पर भी उनको टैक्स कम पे करना पड़ रहा था। ठीक है, लाइसेंस लेने की ज़्यादा प्रक्रिया नहीं थी। तो उसके कारण से क्या हुआ कि चीज़ें आसान हुई और भारत आर्थिक तौर पर मजबूत होता हुआ चला गया। पूंजी बाजार का उदारीकरण हुआ। पूंजी बाजार जो होता था कैपिटलिज्म, ठीक है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, उसका प्रभाव देखने के लिए मिला बाजार के अंदर में। ठीक है, विदेशी कंपनियां जिसको हम एमएनसी बोलते हैं, एमएनसी कंपनियां का आगमन हुआ। भारत ने ओपन डोर बिजनेस का शुरुआत करी। ओपन डोर बिजनेस क्या होता है, मुक्त, मुक्त द्वार की नीति। मुक्त द्वार की नीति के अंदर में हमने सभी विदेशी कंपनियों को इन्वाइट किया कि आप हमारे भारत के अंदर में आकर बिजनेस कर सकते हो। उसका नतीजा क्या है कि आप जिस फोन में आ, मेरे वीडियो को देख रहे हो, ठीक है, वो भी एक किसी विदेशी कंपनी का होगा। जिस एप्लीकेशन के थ्रू आप देख रहे हो, यूट्यूब के थ्रू, ठीक है, वहाँ पे सब्सक्राइब जरूर हमें कर लीजिएगा, वो भी किसी विदेशी कंपनी का है।
ठीक है, तो ये विदेशी कंपनी हमारे भारत के अंदर में आके वर्क करने लगी। ठीक है, तो इसका प्रभाव ये देखने के लिए मिला कि हमें रोजगार मिला, हम आर्थिक रूप से वो जो हम विदेशी कंपनी हमें टैक्स पे करेगी तो हमें प्रॉफिट मिला वहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलती हैं। ठीक है, समझ में आता है। उत्पादन शुल्क में कमी हुआ, जो हम चीज़ें उत्पादन करते थे, ठीक है, उत्पाद जो हम बनाते थे उसके शुल्क में भी, कर में भी वहाँ पे कमी कर दी गई। ठीक है, जिससे हमें फ़ायदा हुआ। आयकर तथा निगम कर में कमी की गई, जो इनकम टैक्स हम भरते थे, आईटी टैक्स भरते थे, इनकम टैक्स भरते थे, उसमें भी कमी कर दी गई। ठीक है, सेवा कर की शुरुआत की गई। सेवा कर मतलब जो सर्विस टैक्स होता था, आपने जो भी चीज़ किया है उसकी सर्विस टैक्स की शुरुआत की गई अलग अलग लोगों के, सरकार के द्वारा। सरकार में कर्मचारियों की संख्या कम कर दी गई। जो सरकार पहले क्या होती थी, लोगों की संख्या बढ़ती जाती थी, ज़्यादा से ज़्यादा कर्मचारी रखते थे और उनके हिसाब से काम भी नहीं होता था, तो वो फ्री में ही आप सैलरी दे रहे हो ना उनका, तो सरकार ने क्या किया, इसके लिए नीति बनाई और उसके अंदर में जो मजदूर हुआ करते थे, जो लोग हुआ करते थे, उसकी संख्या को कम कर दिया उन्होंने। ठीक है, वैट का आरंभ किया गया, वैट टैक्स होता था, ठीक है, जो वैट टैक्स टैक्स होता था, तो वैट का आरंभ किया गया जिससे वहाँ पे सही से सरकार को टैक्स मिल पाए। ठीक है, एमएनसी कंपनी पे से प्रतिबंध हटाया गया। जैसे पहले भारत के अंदर में कोई भी एमएनसी कंपनी आकर व्यापार नहीं कर सकती थी, पर इसके बाद में क्या हुआ कि भारत के अंदर में व्यापार आके कर सकते थे, उसके ऊपर से प्रतिबंध हटाया गया। ठीक है, बहुराष्ट्रीय कंपनियां एमएनसी कंपनियां कहलाती हैं। ठीक है, पेंशन जो स्कीम हुआ करती थी उसमें सुधार किया गया। ठीक है, कई सारी सरकारी नीतियों को सुधार किया गया। सार्वजनिक क्षेत्र के अंदर में निवेश किया गया, सार्वजनिक क्षेत्र जैसे हॉस्पिटल, स्कूल, इन सब चीज़ों के अंदर में निवेश किया गया। ठीक है, सरकारी प्राइवेट मिक्स मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था की पूरी तरह से शुरुआत की गई। ठीक है, जिसके अंदर में हमारा झुकाव पूंजीवादी और समाजवादी दोनों की तरफ रहे और जो लास्ट में Result बन के उभरे वो मिक्सी मिश्रितवादी अर्थव्यवस्था का निकले, इसके ऊपर में जोर दिया गया। ठीक है, समझ में आता है। अगले हम क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन पेपर खत्म हो चुका है। अगला जो हमारा क्वेश्चन पेपर आप देख रहे हो ये दिसंबर 2016 का है दोस्तों। ठीक है, दिसंबर 2016 का हमारा जून 2016 का हो चुका है, दिसंबर 2016 का। यहाँ पे सेम पैटर्न है, वही जो पहले बताया था मैंने कि 500 वर्ड में लिखना है, तीन घंटे का टाइम है, 100 नंबर का क्वेश्चन पेपर है, सब कुछ सेम है। ठीक है, यहाँ पे अब हम अपने क्वेश्चन के पेपर की ओर आते हैं। पहला क्वेश्चन की अगर हम बात करूँ, मैं बात करूँ तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, प्राचीन भारत की आर्थिक इतिहास संबंधित लेखों के प्रमुख रुझानों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है। जो प्राचीन भारतीय आर्थिक इतिहास लेखन है, आप मतलब जब आप इंडियन हिस्ट्री को पढ़ते हो और स्पेशली अगर आर्थिक इतिहास को पढ़ते हो तो उसके प्रमुख रुझान क्या हैं, उसकी टिप्पणी हमें करना है। तो यहाँ पे हम देखते क्या है, व्यापार में वृद्धि, यहाँ पे पहला रुझान के तौर पे हमें क्या मिलता है, व्यापार में वृद्धि। <clears throat> व्यापार में वृद्धि।
ठीक है, व्यापार में वृद्धि, राजस्व के स्रोत बढ़ाने के लिए राज्य का क्रियाकलाप, ठीक है, मतलब टैक्स ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स आए तो उसके लिए अलग अलग तरह के क्रियाकलाप राज्य द्वारा किए गए, ठीक है, क्रियाकलाप किए गए। भूमि के उत्पादन हेतु उपयुक्त आयुक्त बनाना, ठीक है, भूमि जैसे आप ज़मीन है, ठीक है, ज़मीन है, उसका भाई ज़मीन पे अच्छी खेती हो, अच्छी ज़्यादा फसल हो तो उसके लिए उसको उपयोगी बनाने के लिए, उसको उपयुक्त बनाने के लिए अलग अलग तरह के सरकार द्वारा कदम उठाना, ठीक है। प्राचीन भारत के आर्थिक इतिहास इस तरह का था कुछ, ठीक है। कृषि विकास पे प्रदर्शित करना, कृषि विकास के ऊपर जोर देना, ठीक है, कृषि विकास के ऊपर में जोर देना, ठीक है, कृषक किसानों को शिक्षित करना, भूमि का वर्गीकरण करना। भूमि का वर्गीकरण क्या था कि भूमि को तीन चार पार्ट में बांट दो कि जैसे ये बंजर ज़मीन है, ये खेती वाली ज़मीन है, ये ये वाली फसल की ज़मीन है, वो इस वाली फसल की ज़मीन है। इस तरह से वर्गीकरण करने के कारण से क्या हुआ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खेती कर पाते थे। अब अगर मान लो मेरे पास इतनी बड़ी ज़मीन है पर मैं सिर्फ इतने से कोने में ही खेती कर रहा हूँ क्योंकि बाकी ज़मीन बेकार है या मुझे उसके बारे में आइडिया नहीं है, तो सरकार ने क्या किया, उस समय के हिसाब से खेतों का वर्गीकरण कर दिया कि भैया आपके पास ये ज़मीन है, ये खेती लायक है, आप इसको करो, ये बंजर है, इसको छोड़ दो। तो सरकार ने क्या किया, एक्सचेंज भी किया कि आप अपनी बंजर वाली ज़मीन हमें दे दो, हमारी अगर उपजाऊ वाली ज़मीन है आप उसको ले लो। तो इस तरह से चीज़ें चलने लगी, ठीक है। सोने चांदी तांबे के मुद्राओं का ढाला जाना, ठीक है, यहाँ पे आर्थिक आर्थिक इतिहास के अंदर में देखा जाने लगा मध्यकाल प्राचीन काल के अंदर में कि सोने चांदी के सिक्कों का निर्माण किया जाने लगा, ठीक है। उसके कारण से वहाँ पे क्या देखा जाने लगा कि राजा अगर मान लो सोने के सिक्के चल रहे हैं एक किसी राज्य के अंदर में, तो लोग उसके हिसाब से ये अंदाज़ा लगाते थे कि वहाँ का जो राजा था वो बहुत ज़्यादा पैसे वाला था, बहुत ज़्यादा शक्तिशाली थी, वहाँ की अर्थव्यवस्था थी वो बहुत ज़्यादा मजबूत हुआ होगा, ये लोग ने अंदाज़ा लगाना शुरू किया, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अगले अगर हम पॉइंट की बात करें तो भूमि अनुदान की व्यवस्था थी। भूमि अनुदान क्या हो जाता है कि किसी को दान देना, ठीक है, किसी व्यक्ति के को दान देना, ठीक है, अनुदान की व्यवस्था यहाँ पे की गई, ठीक है, समझ में आता है। कृषि को बढ़ावा दिया गया, ठीक है, कृषि क्षेत्र को यहाँ पे बढ़ावा दिया गया। वैदिक काल के अंदर में पशुपालन को महत्व दिया गया, ठीक है, वैदिक काल के अंदर में पशुपालन को महत्व दिया गया। बौद्ध काल के अंदर में कृषि को महत्व दिया गया, ठीक है, और मौर्य काल के अंदर में व्यापार में रुचि और गैर कृषि में बढ़ोतरी हुई। यहाँ पे तीन अलग अलग हम काल के बारे में बात करते हैं, जिसके अंदर में वैदिक काल के अंदर में आप बात करोगे तो वैदिक काल के अंदर में क्या था, पशुपालन को महत्व दिया गया। आपने अगर MHI 01 के अंदर में फर्स्ट बुक पढ़ी होगी तो वहाँ पे पशुपालन खाना बदोश वाला पढ़ा होगा, जिसके अंदर में आपने देखा होगा शुरू से ही लोग जानवर को पालने के ऊपर में पहले पहले वाले के अंदर में बहुत ज़्यादा जोर दिया गया कि जानवर पालना है, ठीक है, जिसमें गाय अलग अलग तरह के जो जानवर हुआ करते थे उसको उन्होंने पालना स्टार्ट किया। रीज़न क्या था कि वो उस पर निर्भर थे, उसके ऊपर जोर दिए। पर जहाँ पे वो बौद्ध काल की शुरुआत होती है, बौद्ध काल के अंदर में धीरे धीरे उनका परिवर्तन होता है और वो कृषि की ओर आ जाते हैं, ठीक है। अब वहाँ पे कृषि पर जोर देते हैं, कृषि के ऊपर बढ़ने लगते हैं बौद्ध मौर्य बौद्ध काल के अंदर में।
पर वहीं पर जब मौर्य काल की शुरुआत होती है तो मौर्य काल के अंदर में व्यापार की स्थिति सुधरती है, व्यापार की स्थिति में बढ़ावा दिया जाता है और गैर कृषि कार्य, ठीक है, कृषि के अलावा जो अलग अलग फील्ड के लोग थे उनको वहाँ पे इंपॉर्टेंस दी जाने लगी, ठीक है, जैसे शिल्पकृत वाले हो गए, ठीक है, कलाकार हो गए, अलग अलग तरह के जो लोग थे उनको यहाँ पे इंपॉर्टेंस दी जाने लगी। तो ये पूरा आर्थिक इतिहास था हमारे भारत का, प्राचीन भारत का, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन बन जाता है, सातवाहन साम्राज्य की अर्थव्यवस्था का संक्षिप्त विवरण दीजिए, ठीक है। यहाँ पे अपना आपका अगला question, second question number second, Satavahana साम्राज्य का संक्षिप्त विवरण, ठीक है। पहले हम इसको रफ करते हैं फटाफट और समझते हैं इस क्वेश्चन को। दोस्तों वीडियो है वो बहुत लंबी होने वाली है, ठीक है। अगर मैं इसको तीन पार्ट में भी इस पूरे बुक को आपको ख़त्म करवाता हूँ ना, इस पाँच साल के क्वेश्चन पेपर का, तो भी वीडियो आपका तीन चार घंटे से कम का नहीं बनने वाला है, ठीक है। अभी जो मैं कर रहा हूँ ऑलमोस्ट मान के चल रहा हूँ मैं एक घंटे का वीडियो बन चुका है और अभी तक हमने सिर्फ एक ही क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किया है, क्योंकि रीज़न ये है कि इसके जो आंसर्स हैं वो बहुत बड़े बड़े हैं, डीपली आपको समझाना भी पड़ रहा है, ठीक है। तो ये है, अगर मुझे सिर्फ ऊपर ऊपर से बताना होता तब तक मैं ख़त्म कर चुका होता चार पाँच क्वेश्चन पेपर को, ठीक है। फटाफट हम सेकंड क्वेश्चन पेपर को देख सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। सातवाहन साम्राज्य की अर्थव्यवस्था का संक्षिप्त विवरण, ठीक है। यहाँ पे एक एक स्रोत है, स्रोत मतलब क्या, जिसके थ्रू हमें चीज़ों के बारे में पता चलता है। तो सातवाहन साम्राज्य का एक मिली मिलिंदपह मिलिंदपह करके एक बुक है, ठीक है, मी ली न द मिलिंदपह करके एक बुक है, ठीक है, मतलब एक स्रोत है जिसके अंदर में टोटल पिछहत्तर सेवेंटी फाइव व्यवसाय, व्यवसाय मतलब क्या, कामों का जिक्र किया गया कि इतने इतने तरह के काम हुआ करते थे किस टाइम पे, तो सातवाहन साम्राज्य के टाइम पे। अब मिलिंद मिलिंद जो मिलिंद पह, पहन करके जो ये वर्ड है ये है क्या, जैसे अब मान लो <clears throat> मौर्य साम्राज्य के अंदर में, ठीक है, मेगस्थनीज के द्वारा इंडिका नामक पुस्तक लिखी गई, ठीक है, अकबरनामा पुस्तक अब्दुल फजल के द्वारा लिखी गई, ठीक है। तो अलग अलग राइटर के द्वारा अलग अलग बुक लिखी जाती है, तो उसके अंदर में जो जानकारी होती है और उस बुक के बेस पर अगर मैं कुछ आपको बता रहा हूँ तो वो क्या कहलाते हैं, स्रोत कहलाते हैं। तो यहाँ पे मिलिंद मिलिंद पहन पहन करके जो ये वर्ड है, ठीक है, ये बुक थी जिसके अंदर में ये बताया गया कि सातवाहन साम्राज्य के अंदर में टोटल 75 तरह के व्यवसाय हुआ करते थे, काम हुआ करते थे करने के लिए। जैसे आज के समय में आ, कुछ लोग टीचर हैं, कुछ लोग वकील हैं, कुछ लोग डॉक्टर हैं, तो ये क्या है, व्यवसाय है। उसी तरह से वहाँ पे 75 तरह के व्यवसायों का जिक्र किया गया था, जिसके अंदर मैं कुछ एग्जाम्पल में दूं तो कुम्हार, लोहार, स्वर्णकार, आ धनकी, धनकी मतलब क्या, अनाज का व्यापारी, ठीक है, बस्कर, तिल, तिलस्पक, तिलस्पक मतलब तेली, ठीक है, चमरकार मतलब होता है चमार जो चमड़े उमड़े का काम करता है, कासाकार मतलब होता है बर्तन वाला, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ मैंने एग्जाम्पल दिए, इनका देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पे पिछहत्तर तरह के उसके अंदर में ये भी आ जाता है। यहाँ पे सातवाहन साम्राज्य के अंदर जो सातवाहन अर्थव्यवस्था थी उसके अंदर में दान अनुदान की व्यवस्था बहुत ज़्यादा प्रचलित थी। अनुदान की व्यवस्था बहुत ज़्यादा प्रचलित थी। अनुदान के अंदर में यहाँ पे भूदान किया जाता था सबसे ज़्यादा। यहाँ पे क्या क्या, क्या दान किया जाता था? भूदान, जमीन दान किया जाता था। यहाँ पे सिक्के और मोहरे उपलब्ध थे, ठीक है। सिक्के और मोहरों का प्रचलन बहुत ज़्यादा था, ठीक है। सिक्कों और मोहरों का प्रचलन यहाँ पे बहुत ज़्यादा था। सिक्कों के अंदर में जो होते थे वहाँ पे राजाओं, सोने के सिक्के अगर बने होते थे तो उस पर राजाओं के निशान लगे होते थे, ठीक है। राजा की वहाँ पे इमेज बनी होती थी, या फिर उनके कुल देवी देवताओं की, ठीक है, देवी या देवताओं के वहाँ पे इमेज बनी होती थी, ठीक है। उसके बेसिस पे रीज़न क्या होता था कि वो जिसको मानते थे उसकी वहाँ पे चित्र छपवाते थे। व्यापार व्यापार व्यवसाय में चांदी एवं तांबे के सिक्का का प्रयोग किया जाता था। व्यापार के लिए, ठीक है, व्यवसाय के लिए चांदी या फिर सोने के सिक्के, गोल्ड या फिर सिल्वर के सिक्कों का उपयोग किया जाता था, ठीक है। दक्षिण में चांदी का अनुपलब्धता होना, ठीक है, धीरे धीरे क्या होने लगा इसके कारण से ना अनुपलब्धता, चांदी की कमी होने लगी दक्षिण भारत के अंदर में। और उसके बाद सातवाहन साम्राज्य के बाद जब गुप्त वंश का शुरुआत होता है या फिर अगला जो चोल, मतलब अगला जो डायमेंशन, जो अगला साम्राज्य आता है उसके अंदर में क्या होता है कि चांदी के सिक्के या सोने के सिक्कों को बंद करके वहाँ पे तांबे के सिक्के का उपयोग बढ़ा दिया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अनुपलब्धता होने के कारण से यहाँ पे शीशे के सिक्के का प्रयोग किया जाने लगता है। यहाँ पे सातवाहन साम्राज्य के अंदर में जब आ, चांदी का अनुपलब्धता होती है, चांदी की चांदी की अवेलेबिलिटी कम हो जाती है, तो वहाँ पे शीशे के सिक्के का उपयोग बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। तो ये सातवाहन साम्राज्य की अर्थव्यवस्था हो जाती है, ठीक है। यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन बनता है, यहाँ पे तीसरा जो क्वेश्चन है आपका दोस्तों, ये भारतीय सामंतवाद के अंदर में व्याख्यात करने के लिए विभिन्न दृष्टिकोणों की चर्चा करने की बात करता है, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि भारतीय सामंतवाद, जो भारतीय सामंतवाद है, ठीक है, तो भारतीय सामंतवाद मतलब क्या कि जो भारत के अंदर में सामंतवाद की व्यवस्था था, ठीक है, तो किस तरह से सामंतवाद का व्यवस्था चल रहा था भारत के अंदर में, इसके बारे में बात कर रहा है, ठीक है। और उस दृष्टिकोण को आपको चर्चा करना है, यहाँ पे बताना है कि क्या दृष्टिकोण था भारतीय सामंतवाद का। अब यहाँ पे सामंतवाद होता क्या है सबसे पहले ये समझिए, ठीक है दोस्तों। आपको इस जो ये सामंतवाद में जो मैं पूछ रहा हूँ ना आपसे, आपको इसको कमेंट करके बताना है, ठीक है, कि सामंतवाद होता क्या है। आपका कमेंट बॉक्स पूरा आपके लिए खुला हुआ है, आपके लिए ही कमेंट बॉक्स बनाया गया है, तो आप यहाँ पे कमेंट करके बताना कि सामंतवाद है क्या, ठीक है। इस क्वेश्चन को हम फटाफट यहाँ पे करते हैं रफ, फिर इसके लिए हम स्पेस बनाते हैं और यहाँ पे फटाफट हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाता है तीसरा क्वेश्चन, भारतीय सामंतवाद की व्याख्या करने के संबंधित दृष्टिकोणों की चर्चा कीजिए। और क्या भारत में सामंतवाद था? यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है, सामंतवाद एक तो पूछ रहा है वो सामंतवाद को किस तरह से क्या डिफाइन कर सकते हैं, उसके दृष्टिकोण क्या है, और यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन ये बन जाता है कि भारत के अंदर में सामंतवाद था या नहीं था, ठीक है, समझ में आता है। पहला क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारत के अंदर में सामंतवाद किस प्रकार का था, और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है कि भारत के अंदर में सामंतवाद था या नहीं था, ठीक है। तो आप कमेंट करके बताइए सामंतवाद होता क्या है, ठीक है। कमेंट बॉक्स ओपन है आपके लिए, सभी जितने भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं ना वो जरूर बताइए कमेंट करके सामंतवाद कहते किसे हैं। यहाँ पे कुछ विचारक आते हैं, कर्नल जे जेम्स टाड करके, ठीक है, उन्होंने भारत के अंदर में सामंतवाद को एक्सेप्ट किया कि भारत के अंदर में सामंतवाद था, ठीक है, उन्होंने ये माना। यूरोपीय इतिहासकार, जो यूरोपीय इतिहासकार थे, ठीक है, उन्होंने भी ये बोला कि सामंतवाद को भूस्वामी दास के तौर पे देखा गया, भूस्वामी दास के तौर पर। मतलब मान लो मैं यहाँ का राजा हूँ, किंग हूँ, ठीक है, मेरे पास ज़मीन है बहुत सारी, मैंने एक ज़मीन का टुकड़ा क्या किया, किसी व्यक्ति के हाथ में दे दिया और वो उसका मालिकाना हक दे दिया, मतलब मालिक है उस ज़मीन का, वो प्रॉपर उस राजा है, उस मालिक है उस ज़मीन का, और पर वो मेरे लिए तो मेरे दास जैसा हुआ ना, क्योंकि ज़मीन मेरा है, मैंने सिर्फ मालिकाना हक दिया तेरे उस पर, पर वो क्या कर रहा है, एक तरह का as as a slave work कर रहा है मेरे लिए, ठीक है। तो सामंतवाद इस तरह से कहलाता है, ठीक है। सामंतवाद मतलब क्या, जैसे ये पूरा ज़मीन है, मैं पूरे ज़मीन पे जाके कब्जा तो नहीं कर सकता ना, हर जगह जाके मैं चीज़ों को चेक तो नहीं कर सकता ना किस तरह से क्या चीज़ें चल रही हैं। तो मैंने क्या किया, राजा होने के नाते से इसको टोटल मैंने पांच पार्ट में बांट दिया, और पांच पार्ट में बांटने के बाद मैंने क्या किया, हर एक पार्ट को एक अलग व्यक्ति के अंडर में मैंने दे दिया, और वो व्यक्ति मेरे लिए क्या कहलाया, सामंतवाद कहलाया, ठीक है। एक सामंत कहलाया कि जिसके अंडर में भूमि का मालिक, मतलब मालिक का ना हक क्या है उस व्यक्ति के पास में, भूमि स्वामी का दास के तौर पर उसको देखा गया। मार्क्सवादी इतिहासकार थे हबीब, उन्होंने भारतीय सामंतवाद से अपने आप को दूर रखते हुए रखा, ठीक है। जो मार्क्सवादी विचारक थे ना, उन्होंने ज़्यादातर मार्क्सवादी विचारकों ने सामंतवाद व्यवस्था से, भारतीय सामंतवाद व्यवस्था से अपने आप को दूर रखा। डीडी कोसाम्बी यहाँ पे एक विचारक आते हैं। डीडी कोसाम्बी क्या कहते हैं कि सामाजिक आर्थिक इतिहास के प्रसंग में सामंतवाद महत्वपूर्ण स्थान निभाता है, ठीक है। डीडी कोसाम्बी ने कहा कि भाई जो भारत के सामंतवाद की अगर आप बात करोगे तो सामाजिक आर्थिक इतिहास के प्रसंग के अंदर में वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है भारतीय इतिहास के अंदर में सामंतवाद के उदय पूरी तरह से राजकीय कार्यवाही के परिणाम के स्वरूप देखा गया। राजकीय कार्यवाही मतलब क्या, जो भारतीय सामंतवाद था, ठीक है, वो एक तरह से राजकीय, मतलब जो राजा के पर, राजा के फरमान, जैसे मान लो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कोई अधिसूचना पत्र जारी किया जाता है कि ऐसे करना है, ठीक है, कोई रूल रेगुलेशन बनाया गया, तो वो क्या हुआ, राजकीय प्रमाण हुआ, ठीक है, राजा के द्वारा दिया गया प्रमाण पत्र, ठीक है, या राजा के द्वारा दिया गया फैसला फैसला या गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया कोई फैसला राजकीय प्रमाण कहलाया। तो जो सामंतवाद व्यवस्था था या सामंतवाद का प्रभाव देखने के लिए मिलता है वो राजकीय प्रमाण के तौर पे देखने के लिए मिलता है हमें, ठीक है, कि मतलब ये नहीं था कि वो ऐसे ही बन गया, वो सरकार की रजामंदी से यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे एक और विचारक आते हैं आर एस शर्मा, ठीक है, जिनका ये मानना था कि सामंतवाद के उदय के लिए राज्य द्वारा बिचौलियों को भूमि प्रदान किया जाना प्रमुख कारण था, ठीक है। अब सामंतवाद का उदय का मेन कारण क्या बना कि जो बिचौलिए होते थे ना बीच में, मिडल मैन, ठीक है, उनके द्वारा भूमि देना, ठीक है, वो सामंतवाद का उदय बनता है, ठीक है। अब जैसे क्या करता था राजा, क्या करता था, मान लो किसी को बिचौलिए को जमीन दिया कि बेटे चलो तुम खेती करो इस पे, अब वो धीरे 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 क्या होता है, बिचौलिए जो होते हैं वो सामंतवाद का उदय का कारण बनते हैं। और सामंतवाद के पास क्या होते थे, उनके खुद के सैनिक होते थे, खुद के पूरा अधिकार होता था, वो स्वामित्व मिलता था और राजा को टैक्स पे करते थे सिर्फ उस जमीन के बदले में, ठीक है। वो जमीन के मालिक वो बन गए और राजा को क्या करेंगे, टैक्स पे करेंगे। अब राजा थोड़ा ना खेती करने के लिए जाएगा, तो वो सिर्फ टैक्स से राजा अपना काम चलाता था, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे एक और विचारक की हम बात करें तो हेनरी पिनेर, हेनरी पिनेर करके एक विचारक आते हैं। उन्होंने कहा, क्या कहा, यूरोपीय सामंतवाद के प्रबल स्थायी रूप से भूस्वामी दास संबंधों को विस्थापित किया गया, ठीक है। यहाँ पे जो भूस्वामी दास होते थे उसको क्या किया गया, एक्सचेंज किया गया, मतलब एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित कर दिया गया। जिस तरह से यूरोप में चीज़ें चल रही थी उसी तरह से भारत के अंदर में भी चीज़ें देखने के लिए मिलता है, ये यहाँ पे कहना था। तो यहाँ पे टोटल मैंने अलग अलग विचारकों का नाम बताया आपको। जो ये वाला पूरा सेगमेंट था इस वाले क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर थर्ड का, आपको एक बार बैक करके दोबारा सुनना पड़ेगा। रीज़न क्या है कि इसको मैंने ओरली बताया आपको, सारा लिखा नहीं है मैंने कहीं भी कुछ भी, तो आपको थोड़ा सा समझ के एक एक जो भी विचारक थे जिनका दृष्टिकोण को मैंने यहाँ पे समझाया है, आपको उसको समझना पड़ेगा, ठीक है। कैसे कौन कौन से विचारक मैंने बताया था आपको एक बार दोबारा से रिवाइज करवा देता हूँ। कर्नल जे जेम्स टॉड, ठीक है, कर्नल जेम्स टॉड, ठीक है, मार्क्सवादी इतिहासकार हबीब, ठीक है, डी डी कोसाम्बी, भारतीय इतिहासकार के अंदर में कई सारे इतिहासकार आए जिसमें आर एस शर्मा हो गया और हेनरी पिनेर, ठीक है, इनके विचारधारा को मैंने बताया कि उनका क्या मानना था सामंतवाद को लेकर, ठीक है। अलग अलग दृष्टिकोण की बात कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे हमने दृष्टिकोण की चर्चा कर ली और भारत के अंदर में सामंतवाद था या नहीं था ये भी मैंने आपको बताया, ठीक है, समझ में आया। तो यहाँ पे जितने दृष्टिकोण को पढ़ोगे ना उतने चीज़ें सुनने के लिए मिलेंगी। आपके आसपास में कहावत होती है जितने मुंह उतनी बातें, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या होता है कि आप अगर किसी पर्टिकुलर टॉपिक को जितने ज़्यादा लोगों से पूछोगे ना, सबका अलग अलग विचार होगा उस टॉपिक को लेकर। तो यहाँ पे सेम ये दृष्टिकोण भी इसी तरह से वर्क करता है, ठीक है, समझ में आता है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन हमारा जाता है यहाँ पर। चौथा क्वेश्चन जो है, भारत में मध्ययुगीन प्रयुक्त सिंचाई की विभिन्न तकनीकों का विश्लेषण कीजिए, उत्पादन प्रक्रिया पर इसका क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है। हम यहाँ पे हम सिंचाई तकनीक के बारे में बात करने वाले हैं। सिंचाई तकनीक क्या था, तो सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में भारत की सिंचाई जो पद्धति थी वो दो प्रकार की थी। भारत के अंदर में जो सिंचाई पद्धति थी सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में, ठीक है, सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में वो दो प्रकार की थी। दो प्रकार की कौन कौन सी थी, पहला तो था बांध बनाकर तालाबों में पानी रोका जाना, ठीक है, मतलब मान लो ये तालाब है, तालाब के अंदर में बांध बना दिए, बीच में से बांध बना दिए, तो बांध के दो बनाकर तालाब के अंदर में पानी रोक लेना, ठीक है। अगर बांध नहीं बनाते तो क्या होता था, तालाबों से पानी बहकर नदी में चला जाता था, तालाब सूख गया, ठीक है। तो बांध बनाकर तालाबों का पानी रोक लेना पहला तरीका होता था। दूसरा तरीका देखा गया लंबी नहरों का निर्माण करना, ठीक है, लंबी नहरों का निर्माण करना या लंबी नहरों द्वारा उसका उपयोग करना। अब यहाँ पे हम सिंचाई की बात करें तो अगर हम कभी भी खेती की बात करते हैं, कृषि की बात करते हैं, वहाँ पे सिंचाई का जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, बहुत इंपॉर्टेंट, ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया जाता है सिंचाई का।
ठीक है, तो यहाँ पे सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में दो तरह के स्रोत मिलते हैं। पहला क्या, बांध बनाकर पानी को रोकना, या फिर दूसरा लंबी नहरों का उपयोग करना। ठीक है, तो नहरों द्वारा खेतों में पानी पहुंचाया जाता था। ठीक है, अगर मान लो नहर है यहाँ पर, तो नहरों द्वारा क्या होता था, अलग अलग तरीके से उसको नालियों का निर्माण करके, ठीक है, नदियों का निर्माण करके, या फिर उसको खुदवा कर वो खेतों तक पानी पहुँचाया जाता था। या फिर बिंदु राजा सरदार, जो वहाँ पे राजा हुआ करते थे, सरदार हुआ करते थे, वो क्या करते थे, छोटे छोटे नहरों का निर्माण करते थे। इसका स्रोत हमें कहाँ मिलता है, दक्षिण भारत या फिर दक्षिण मध्य भारत के अंदर में इसका स्रोत मिलता है। वहाँ के कई सारे राजाओं ने क्या किया था, छोटे छोटे तालाब, छोटे छोटे नहरों का निर्माण करवाया, जिसमें बारिश का पानी इकट्ठा होना, ठीक है, जो मौसमी नदियाँ होती थी उसका पानी उस तरह से डाइवर्ट कर देना, या फिर जो आ, मतलब मानसिक नदियाँ होती थी, मानसिक या कह लो जो मतलब साल भर पानी जिसमें नहीं रहता था, ठीक है, कभी कभी पानी रहता था, तो उन नदियों का पानी क्या किया जाता था, एक जगह बांध बना के इकट्ठा कर लिया जाता था। जब जब सूखने का टाइम होता था तो उसको इकट्ठा कर लिया जाता था, जिससे वो आगे उसको उपयोग में ला पाते थे। ठीक है, तो जो दक्षिण दक्षिण भारत के राजा हुआ करते थे या सरदार हुआ करते थे, तो उन्होंने छोटे छोटे नहरों का निर्माण किया, छोटे छोटे तालाबों का निर्माण किया, जो उनकी सिंचाई के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी थी। पंद्रहवीं और सोलहवीं सदी के अंदर में, शताब्दी के अंदर में विजयनगर के राजाओं द्वारा भी झील का निर्माण करवाया गया। ठीक है, मड मडकल झील एक नाम है जिसका निर्माण करवाया गया विजयनगर के राजाओं द्वारा। ठीक है, नाम क्या था, मडकल। ठीक है, मडकल नाम का झील का निर्माण करवाया गया विजयनगर के राजाओं द्वारा, और इसका उपयोग भी किसके लिए किया जाता था, सिंचाई के लिए किया जाता था। ठीक है, सिंचाई के लिए। अब सिंचाई ही नहीं रहेगा, खेत को पानी ही नहीं दोगे, पौधे को पानी ही नहीं दोगे, तो पौधा बढ़ेगा कैसे? ठीक है, आप उसका उपयोग करोगे कैसे, ये देखने के लिए मिल जाता है। आगे हम बात करते हैं तो दिल्ली सल्तनत द्वारा भी झील का निर्माण करवाया गया। ठीक है, आप अगर आप दिल्ली में रहते होगे तो दिल्ली के आसपास, इवन आप दिल्ली के आसपास कई सारे इलाकों के अंदर में जो पानी की व्यवस्था था या फिर यमुना नदी था, ठीक है, तो उसके आसपास में कई जगहों पे झील का निर्माण करवाया गया, स्पेशली उस समय के राजाओं द्वारा, ठीक है, दिल्ली सल्तनत द्वारा। ठीक है, तो रीज़न क्या था कि वो पानी की व्यवस्था को सुचारू रूप से बनाए रखना चाहते थे, जो उनकी प्रक्रिया थी उसको सही से चलाना चाहते थे, इसके कारण से सिंचाई की व्यवस्था के अंदर में जो दिल्ली की सिंचाई की व्यवस्था थी, तकनीक का विशेष प्रभाव पड़ा उसके अंदर में। प्रमुख अगर नामों की हम बात करें दिल्ली सल्तनत के अंदर में, तो गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद तुगलक, फिरोज फिरोज तुगलक द्वारा इन सबको बढ़ोतरी की दी किया गया सिंचाई व्यवस्था को बढ़ाने में। ठीक है, जैसे दिल्ली के अंदर में झील का निर्माण करवाना, तालाब का निर्माण कराना, ठीक है, नालियाँ का बनवाना। नालियाँ मतलब ये नहीं कि गंदा नाली का नालियाँ, मतलब बड़े बड़े नहरों का निर्माण कराना जिसमें पानी सिंचाई के लिए खेतों तक पहुंचाया जा सके। उसमें गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, फिरोज तुगलक, ठीक है, इन्होंने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पर हमारा चौथा क्वेश्चन भी खत्म हो जाता है। हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे जो हमारा अगला क्वेश्चन है ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको हम देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा आता है छठा क्वेश्चन, सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में भारत में व्यापार के विभिन्न स्वरूप, ठीक है, जो भारत के अंदर में व्यापार हो रहे थे, ठीक है, उसके स्वरूप किस प्रकार के थे चौदहवीं सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में, इसके लेकर एक क्वेश्चन बन जाता है, भारत में व्यापार के विभिन्न स्वरूप का, ठीक है। सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के अंदर, सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में भारत के अंदर में विदेशी व्यापार का विस्तार हुआ, ठीक है। सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी की अगर हम बात करें तो कौन सा टाइम पीरियड हो गया, समझ में आ रहा है आपको, जब हम ब्रिटेन के गुलाम बन चुके थे, ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के अंदर में आ चुकी थी, ठीक है। ऑलमोस्ट सोलहवीं शताब्दी के अंदर में ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के अंदर में आई थी, हम उसके गुलाम बन चुके थे। तो उस समय पे क्या हुआ, हमारा जो विदेशी व्यापार था वो बढ़ा, क्योंकि हमने धीरे धीरे क्या कर रहे थे, ब्रिटेन को भी माल बेचना शुरू कर चुके थे। ब्रिटेन हमसे कच्चा माल खरीद रहा था, हम ब्रिटेन के या फिर दूसरे कंट्री में हम जाने के लिए उत्सुक थे, क्योंकि हमें समुद्री मार्ग का पता चल चुका था, ठीक है। हमारे पास दो रास्ते थे भारत के, अगर आप स्टडी करोगे ज्योग्राफिकल आप कंडीशन को भारत की स्टडी करोगे दोस्तों, तो यहाँ पे भारत का मैप इस तरह से है। तो एक तो रास्ता हमारा समुद्री मार्ग था, जहाँ पे बंगाल की खाड़ी होते हुए, इधर गोल्फ का खाड़ी होते हुए, ठीक है, हिंद महासागर होते हुए आप इधर से जा सकते थे। हमें समुद्री मार्ग का पता चल चुका था। दूसरा क्या था कि जो ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इराक वाला रास्ता था, स्थल मार्ग था, इसका भी हमें रास्ता पता चल चुका था, क्योंकि जो मुगल सब आए थे इन्होंने इसी रास्ते से आए थे, ठीक है। तो उसके कारण से हमने क्या किया, इसका उपयोग करना शुरू किया और हमने विदेशी व्यापार को बढ़ोतरी किया। भारत में आने जाने वाले विभिन्न यूरोपीय कंपनियों के कारण से हमने विदेशी व्यापार में बढ़ोतरी हुई, ठीक है। यूरोपीय कंपनियों का व्यापारिक गतिविधियों में इन्वॉल्वमेंट हुआ। अब जो भी कंपनी आती थी, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी आई, तो क्या वो कब्जा करने थोड़ी ना आई थी, वो तो हमने बोली कि भैया हमें व्यापार करने आए हैं, हमें बिजनेस करना है, वी आर द बिजनेसमैन, और हमने उस उनकी बात में आ गए। बाद में हमें 200 सालों तक उन्होंने गुलाम बना के रखा, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। पश्चिमी देशों के साथ साथ में वाणिज्यिक संबंध हमने स्थापित करा। जो पश्चिमी देश थे दोस्तों, ठीक है, पश्चिमी देश थे, उनके साथ में हमने क्या किया, व्यापारिक संबंध स्थापित किया हमने, ठीक है। अरबों अरबों तथा तो भारतीय व्यापार का एकाधिकार मिला। जो अरब अरब की तरफ से जो भारतीय व्यापार थे, अरब के साइड के जो भारतीय व्यापार थे, वहाँ पे हमने एकाधिकार स्थापित किया, ठीक है। नए समुद्री मार्ग की खोज करी, जिससे क्या सिल्क मार्ग, जो हम आप रेशम मार्ग हो गया, सिल्क मार्ग हो गया, मार्ग हो गया, ठीक है। तो अलग अलग तरह के समुद्री मार्गों की खोज की गई, जिससे अलग अलग जगहों पे हम जाके अपना व्यापार स्थापित कर पाएँ, ठीक है। आपको ये वाले क्वेश्चन को समझने के लिए ना आपको भारत का मैप खोलकर बैठना पड़ेगा, जहां पर आपको समझ में आएगा कि भारत ने किस तरह से एक्सप्लोर किया, बिजनेस को अपने एक्सप्लोर किया, ठीक है। आज के समय भी अगर भारत की विदेश नीति को देखोगे, किस तरह से हम व्यापार करते हैं, व्यापार का हमारा मार्ग किस प्रकार का है, तब आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी कि किस तरह से उस टाइम पे हमने इसको इम्प्रूवमेंट किया था।
ठीक है दोस्तों, समझ में आता है। यहाँ पर यहाँ पे नए समुद्री मार्ग की खोज की गई। भारत के अंदर में तटीय तथा समुद्री व्यापार का एकाधिकार स्थापित किया गया। अब भारत के पास फायदा क्या था कि हमारे पास दोनों तरह के चीज़ें उपलब्ध थी। हम स्थल मार्ग का भी उपयोग कर पा रहे थे और जल मार्ग का भी उपयोग कर पा रहे थे। नए नए रास्तों की हम खोज कर रहे थे, नए नए जगह पे हम जाके अपना व्यापार को स्थापित कर रहे थे। ठीक है, उसके कारण से क्या हुआ, हमारे व्यापार को बड़ा ज़्यादा बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हुई और हमारे पास कोई कॉम्पिटिटर नहीं था, हमारे कोई कॉम्पिटिटर नहीं था, जिसके कारण से हमने उसको एकाधिकार स्थापित किया। ठीक है, और हमारा कॉम्पिटिटर मतलब ये नहीं था कि हम व्यापार कर रहे थे, हम ब्रिटेन के गुलाम बने हुए थे, तो ये हमारे साइड से जो प्लेयर था वो ब्रिटेन था। आप ये मत समझ के चलना कि वहाँ पे आ, कोई भारतीय व्यापारी व्यापार कर रहा था, वहाँ पे हमारी साइड से ब्रिटेन व्यापार कर रहा था, क्योंकि हम ब्रिटेन के गुलाम थे और ब्रिटेन ने इस चीज़ को बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया। और उसका इम्पैक्ट ये है कि ब्रिटेन आज से हमसे कम से कम पचहत्तर साल आगे चल रहा है। ठीक है, क्योंकि उसने हमसे लूटा है, हमसे सीखा है और वही चीज़ उसको इम्प्रूव कर रहा है। ठीक है, समझ में आता है। तो अगर कई सारे जो कंट्री है ना, आज के समय हम अपने आप को महान बताते हैं, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, तो वो इस चीज़ को भूल चुके हैं कि हम 200 सालों तक गुलाम रहे। अगर हम कभी गुलाम अगर नहीं बनते ना, ठीक है, या फिर अगर हम पहले आज़ाद हो जाते, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अगर आज़ाद हो जाते, पचास साठ साल पहले, ठीक है, तो आज ना ब्रिटेन हमारा गुलाम बन सकता था। ठीक है, अगर आज पहले हम अगर आज आज़ाद होते ना, तो जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ, वहाँ पर कहीं ना कहीं हमारा रोल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता। ठीक है, आज के समय में ये लिख कर दे सकता हूँ आपको। ठीक है, देखो हिस्ट्री और पॉलिटिकल क्या है, हमें हर एंगल से सोचने के लिए आज़ादी देता है। आप हर एंगल को सोच सकते हो, ठीक है, चाहे वो चीज़ हुआ हो चाहे ना हुआ हो। ठीक है, साइंस के अंदर में आप या फिर कॉमर्स के अंदर में आप किसी और स्ट्रीम से आप पढ़ रहे हो तो वहाँ पे ये चीज़ें नहीं मिलती हैं, पर हिस्ट्री और पॉलिटिकल के अंदर में हमें सोचने की आज़ादी मिलती है। आप हर चीज़ को एज्यूम करके पढ़ सकते हो कि हाँ अगर ऐसा होता तो क्या होता। ठीक है, अगर मान लो भारत पचास साल पहले आज़ाद हो जाता तो क्या होता, तो वो इम्पैक्ट यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता दोस्तों। ठीक है, समझ में आता है। सागर और बंगाल के जो व्यापार थे उनकी बड़ी मात्रा में व्यापार को विस्तार मिला। ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ें हमें देखने के लिए मिल जाती हैं। ठीक है, विदेशी व्यापार के अंदर में। सातवां क्वेश्चन आ जाता है स्थायी बंदोबस्त के कार्य कारण, ठीक है, कार्य कवन के पीछे क्या कारण थे, स्थायी जो बंदोबस्त था उसके पीछे क्या कारण थे, इसके सामाजिक आर्थिक प्रभाव को बताना है। अब स्थायी बंदोबस्त अंग्रेजों द्वारा लागू किया गया भारत के ऊपर में। ठीक है, तो सबसे पहले तो क्वेश्चन ये बन जाता है स्थायी बंदोबस्त होता क्या है, आपको पता है क्या स्थायी बंदोबस्त किसे कहते हैं? स्थायी मतलब क्या, परमानेंट। बंदोबस्त मतलब क्या होता है, ये आपका लड़ाई हुआ किसी से किसी टॉपिक पे, तो आप क्या कहते हो यार इसका कुछ बंदोबस्त कर, मतलब उसको फिक्स करना, स्थायी तौर पे फिक्स करना, जो प्रॉब्लम है किसी भी तरह की प्रॉब्लम को परमानेंटली फिक्स कर देना, वो स्थायी बंदोबस्त कहलाता है। एक तरह से आप ये मानकर चलो एग्जाम्पल के लिए। ठीक है, 1789 में, ठीक है, 1789 के अंदर में कार्यकारी गवर्नर सर जॉन सोर, ठीक है, उनका नाम क्या था, सर जॉन सोर द्वारा 10 वर्षीय भूमि बंदोबस्त की घोषणा की गई। ठीक है, 10 साल के लिए एक तरह का भूमि बंदोबस्त, मतलब जमीन को बंदोबस्त, जमीन का देख रेख करने का एक पूरा तरह से एक ड्राफ्ट लाया गया 10 सालों का। ठीक है, तो उस उसका नाम क्या दिया गया, 10 वर्षीय, ठीक है, भूमि बंदोबस्त की घोषणा की गई। कब की गई, तो 1789 में। किसके द्वारा, तो सर जॉन सोर के द्वारा। ठीक है, उसके बाद में क्या होता है कि 1793 में, ठीक है, सेवनटीन 1793 के अंदर में गवर्नर लॉर्ड कार्निवस के द्वारा स्थायी बंदोबस्त लाया गया, जिसके अंदर में कहा गया भैया ये परमानेंट है, अब इसके अंदर में कोई चेंजेस नहीं होगा, यही चलेगा आगे तक, यही चलता रहेगा। ठीक है, तो ये इसको स्थायी बंदोबस्त के तौर पे मान लीजिए आप। ठीक है, और नाम क्या था जिन्होंने लाया, गवर्नर लॉर्ड कार्निवस था। ठीक है, आप याद रखना, कई बार नाम पूछ लिया जाता है। इन्होंने क्या किया, स्थायी बंदोबस्त के अंदर में करों की दर को हमेशा के लिए फिक्स कर दिया। जो कर का टैक्स का जो दर होता था ना, जमीन के ऊपर लगने वाला टैक्स का दर, ठीक है, टैक्स के दर को क्या किया उन्होंने, फिक्स कर दिया हमेशा के लिए कि भैया अब यही रहेगा, कोई चेंजेस नहीं, नो स्लेब रेट। ठीक है, अभी आज के समय में क्या है, गवर्नमेंट जीएसटी ले आई, तो कई बार होता है अभी तक जो व्यापारी हैं वो समझ ही नहीं पाए कि उन जीएसटी है क्या। वो जब तक उनको याद करते हैं ना, अकाउंटेंट सब याद करते हैं कि यार ये चीज़ आइटम ना अठारह परसेंट के जीएसटी रेट में आता है, स्लेब में आता है। फिर नेक्स्ट गवर्नमेंट की मीटिंग होती है, उसको करके पाँच परसेंट में कर देता है, कभी पाँच परसेंट को हटाने की बात कर देते हैं। तो वो बंदा भी ना ज़िंदगी भर याद करता रह जाएगा, पर उसको जीएसटी का स्लैब रेट समझ में नहीं आएगा। तो ये ऐसा ना हो इन फ्यूचर, इसके कारण से उन्होंने क्या किया, जो लॉर्ड कार्निवस थे उन्होंने स्थायी बंदोबस्त लागू किया जमीन के ऊपर में, जिसके अंदर में क्या हुआ कि जो कर व्यवस्था था उसको उन्होंने फिक्स कर दिया हमेशा के लिए कि इसी रेट से आपको हमेशा टैक्स पे करना होगा, ना ज़्यादा ना कम, इतना रेट से आपको टैक्स पे करना है। जमींदारों को लाभ हुआ उससे, ठीक है, जमींदारों की व्यवस्था को लाभ पहुंचाया उन्होंने, ठीक है, जो जमींदार हुआ करते थे उनको उन्होंने स्थायी तौर पर लाभ पहुंचाया। जमीन का वास्तविक स्वामी बन गए वो, जमींदार जो होते थे वो जमीन के वास्तविक स्वामी के तौर पे उभरे, ठीक है। लोगों को भी वास्तविक स्वामी का हक मिला, क्योंकि पहले क्या होता था कि टैक्स भरो उसके हिसाब से आपको ऊपर नीचे होता था, पर टैक्स हमेशा बढ़ता घटता रहता था। अगर मान लो आपने दस रुपये इकट्ठा किया और गवर्नमेंट बोल रही है पचास रुपये टैक्स भरना है, आपके पास है ही नहीं, तो आप क्या करोगे, अपनी ज़मीन किसी और को बेच दोगे, ठीक है। तो इस तरीके से ना लाभ होना शुरू हुआ ज़मींदारों को। पर जब स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया तो एक लोगों को पता था कि इतना ही फिक्स कर है और यही भरना है, चाहे मेरी उपज कम हो चाहे ज़्यादा हो, उससे कोई लेना देना नहीं है, इतना ही टैक्स पे करना है। तो उससे लोगों के लिए भी थोड़ा सा फ़ायदा हुआ। ब्रिटिश साम्राज्य की जड़ें मजबूत होना शुरू हुई। स्थायी बंदोबस्त लागू करने के कारण से लोगों के अंदर में ब्रिटिश साम्राज्य के प्रति भावना थोड़ा अच्छा बना और वो अपनी जड़ें मजबूत करती चली गई, क्योंकि लोगों का वहाँ पे सपोर्ट मिलता चला गया और जो जमींदार वर्ग था वो भी वहाँ पे सपोर्ट करने के लिए उतर गया।
कृषि का विकास हुआ, ठीक है। नॉर्मली यहाँ पे एंड ऑफ द टॉक क्या आता है, यहाँ पर कृषि जो क्षेत्र था उसका यहाँ पर विकास होता है, क्योंकि अब लोगों के पास क्या था, ये समझ में आ गया था लोगों का कि भैया टैक्स तो हमें इतना ही भरना है, टैक्स अभी ज़्यादा लगना नहीं है, तो वो अच्छे से मेहनत करने लगे और ज़्यादा खेती करने लगे। बट इससे पहले का जो सिनेरियो बनता था, वो क्या सिनेरियो बनता था कि उन्होंने दस रुपये इकट्ठा किया टैक्स भरने के लिए और गवर्नमेंट उनसे ले रही है टैक्स वसूल कर रही है पचास रुपये, ठीक है। फिर उन्होंने पचास रुपये इकट्ठा किया टैक्स भरने के लिए तो गवर्नमेंट उनसे वसूल करना चाहती है सत्तर रुपये। तो कोई एक फिक्स व्यवस्था नहीं था टैक्स का। उसके कारण से ये जो लॉर्ड कार्नवालिस के द्वारा जो अस्थायी बंदोबस्त लाया गया उसके अंदर में क्या था, एक फिक्स कर दिया गया कि इतना ही भरना है। तो उन्होंने लोगों ने स्थायी तौर पे समझ में आया कि हाँ भैया इतना ही भरना है तो कोई दिक्कत नहीं है, उपज कम हो या ज़्यादा हो तो उतना ही भरना है, ठीक है। अगर ज़्यादा भी प्रॉफिट हो रहा है तो भी उतना ही देना है, कम प्रॉफिट हो रहा है तो भी उतना ही देना है, ठीक है। तो ये उनका यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे अगला जाता है उत्पादन में वृद्धि हुई इसके कारण से जो उत्पादन क्षेत्र था उसके अंदर में भी यहाँ पे वृद्धि हुई, क्योंकि आप देखो अगर लोग कृषि ज़्यादा, अगर ज़्यादा खेती कर रहे हैं, ठीक है, अगर उनके पास ज़्यादा बच रहा है तो वो जो उत्पादन करेंगे वो उनका तो फायदा होगा ना, उत्पादन के अंदर में वृद्धि यहाँ पे देखने के लिए मिलने लगा लोगों का, ठीक है। निश्चित आय प्राप्ति हुई, एक जो सरकार था उसको एक प्रॉपर फिक्स टैक्स मिलने लगा। निश्चित आय मतलब क्या, अब गवर्नमेंट को पता है कि यार पहले क्या था कि अगर उससे दस रुपये लेना है, उससे बारह रुपये लेना है, उससे पंद्रह रुपये लेना है, तो गवर्नमेंट को एक फिक्स आंकड़ा नहीं मिलता था कि कितना हमारे पास रिवेन्यू आने वाला है। बट इस फिक्स स्थायी बंदोबस्त के कारण से, स्थायी बंदोबस्त के कारण से क्या हुआ कि गवर्नमेंट को आइडिया मिल गया कि हर साल या हर महीने हमारे पास इतना ही पैसा आएगा, ना कम ना ज़्यादा, ठीक है। तो ये प्रॉफिट होने लगा गवर्नमेंट को, ठीक है, कि उसके हिसाब से वो अपना एक्सपेंस करते थे। अगर मान लो वो कम ज़्यादा हिसाब से करें कि किसी से दस लेना है, किसी से पाँच लेना है और महीने के एंड में उन्हें पता ही नहीं है और उन्होंने खर्चा ज़्यादा कर लिया, तो फिर तो उनको नुकसान होगा। तो यहाँ पे इसका भी प्रॉफिट गवर्नमेंट को मिलता है, ठीक है। समझ में आता है ये वाला क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों जो इसी क्वेश्चन के अंदर में जो यहाँ पे पूछा गया था आपका इसके आर, सामाजिक और आर्थिक प्रभाव के बारे में, ठीक है। तो सामाजिक और आर्थिक प्रभाव क्या होता है, बंगाल के अंदर में व्यवस्था के विरुद्ध हो गई थी। जो बंगाल था भारत के अंदर में जो सबसे विकसित राज्य के तौर पे देखा जाता है वो बंगाल को माना जाता है कहीं ना कहीं। रीज़न क्या है, बंगाल के अंदर में सारी तरह की सुविधाएं उपलब्ध हैं। आज के हिसाब से मैं नहीं कह रहा है किसी गवर्नमेंट के पक्ष विपक्ष में नहीं बोल रहा, ठीक है। अगर किसी भी पॉलिटिकल जिसको आइडिया है, ठीक है, जोग्राफिकल जोग्राफिकली आइडिया है, तो वो अगर बंगाल को देखेगा तो पूरी तरह से एक देश के अंदर में जो जो काबिलियत होनी चाहिए वो सारी काबिलियत है, ठीक है, बंगाल के अंदर में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि स्थायी बंदोबस्त के विरुद्ध में बंगाल खड़ा हो जाता है। वहाँ के कृषक योग्य भूमि क्या होता है उसका विस्तार होता है। स्थायी बंदोबस्त का प्रभाव देखने बता रहा हूँ मैं। तो बंगाल के कृषक थे वो उसके विरुद्ध हो जाते हैं, उसको खिलाफ में आंदोलन शुरू करते हैं विरोध में, ठीक है। यहाँ पे कृषि योग्य भूमि का विस्तार होता है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कृषि करने में वो बढ़ बढ़ चढ़ के भाग लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अधिक फसल उगाया जाएगा जाने लगा, ठीक है। जो लोग होते थे लिमिटेड खेती कर रहे थे, उन्होंने बढ़ चढ़ कर उन्होंने पार्टिसिपेट किया, ठीक है। भूमि की खरीद बिक्री आसान हुआ। अब खरीद बिक्री आसान हुआ क्योंकि उस पर लिमिटेड ही टैक्स भरना होता था, तो कोई दिक्कत होता नहीं था, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें चलने लगी। समझ में आता है दोस्तों, ये वाला क्वेश्चन यहाँ पे हो जाता है। अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारा यहाँ पे आठवां क्वेश्चन हम बात करें, ठीक है, किस प्रकार से, आठवां क्वेश्चन यहाँ पे आता है, किस प्रकार से कृषि सांख्यिकी संबंधित विवाद कृषि उत्पादन संबंधित समझ में वृद्धि होती है, ठीक है। कृषि सांख्यिकी संबंधित विवाद से कृषि उत्पादन संबंधित समझ में वृद्धि होती है, व्याख्या कीजिए, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा शॉर्ट में फटाफट हम समझते हैं। इतिहासकारों ने कृषि उत्पादन के संदर्भ में अनुमान व्यक्त किए, ठीक है। कृषि सम, मतलब जो भी इतिहासकार हुआ उन्होंने सबने बताया कि भैया कृषि के अंदर में ऐसा ऐसा होगा, इस तरह से फसल उगेगी, ये होगा, पर हर बार अनुमान सही हो ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, ठीक है। गवर्नमेंट भी प्रिडिक्ट करती है कि इतने टाइम में हम इतना विकसित होंगे, इतना वो करेंगे, पर हर बार गवर्नमेंट का प्रिडिक्शन सही हो ये जरूरी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। सांख्यिकी मतलब क्या, एक आंकड़ों का प्रिडिक्शन करना। सांख्यिकी मतलब क्या, सांख्यिकी विवाद मतलब यहाँ पे बात करें ना, किस प्रकार से कृषि सांख्यिकी संबंधित विवाद, विवाद मतलब क्या, प्रॉब्लम्स, इशूज जो वहाँ पे थी, मुद्दे थे, ठीक है। तो सांख्यिकी विवाद मतलब क्या, अब मान लो किसी के इतिहासकार ने बोला या किसी कृषक वैज्ञानिक ने बोला कि इस साल आप 10 किलो अनाज ज़्यादा उगाओगे, बारिश नहीं हुई तो आप 10 किलो क्या घर से लाके थोड़ा ना दोगे, तो तो कम हो गया ना। तो वहाँ पे ये देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। अगला यहाँ पे हम बात करते हैं कि अनुमानों में अंतर पाया जाने लगा, ठीक है। जो अलग अलग इतिहासकार थे उनके अनुमानों में अंतर था, कोई कहता है इस तरह से कृषि होगा, किस तरह से, कोई कहता है इस तरह की कृषि होती थी, ठीक है। तो यहाँ पे अनुमानों में क्या था, अंतर पाया जाने लगा, ठीक है। सही जानकारी उपलब्ध ना हो पाना, ठीक है, लोगों के पास सही जानकारी उपलब्ध नहीं थी। अब अलग अलग अगर मान लो आप एक ही क्वेश्चन को, ठीक है, दस लोगों से पूछते हो, ठीक है, अगर मान लो क्वेश्चन ये है राहुल गांधी को 2024 में प्रधानमंत्री बनना चाहिए नहीं, दस लोगों से पूछते हो तो दस में से दसों का आंसर अगर अलग अलग आता है और आपने ये सोचकर पूछा होगा कि जी जो जी मतलब सबसे ज़्यादा लोगों का जो आंसर होगा मैं उसी को एक्सेप्ट कर लूँगा, पर दसों लोगों ने दस अलग अलग तरह के आंसर दे दिए तो अब आप क्या करोगे, ठीक है। तो मतलब एक सही तरह का आंकड़ा जानकारी उपलब्ध नहीं हो पाना, यहाँ पे ये देख प्रॉब्लम आती है सामने। के मुखर्जी करके एक विचारक होते हैं, के मुखर्जी, एम शिवम सुब्रमण्यम, जॉर्ज विलियम, ठीक है, जिन्होंने इस कृषक संबंधित जो सांख्यिकी विवाद था उसके ऊपर में अपना विचारधारा व्यक्त किया। प्रोफेसर होस्टल ने प्रोफेसर होस्टल ने 1860 से लेकर 1920 के बीच में काफ़ी तेज़ी से वृद्धि हुआ, ठीक है। उन्होंने इसके बारे में बताया था कि भैया कृषि विकास होगा, तो यहाँ पे इन्होंने मतलब प्रेडिक्ट किया था कि जो प्रोफेसर होस्टल थे उन्होंने बोला था कि 1860 से लेकर 1920 के अंदर में तेज़ी से वृद्धि होगा, ये रियलिटी हुआ, ठीक है। उसके बाद जनसंख्या में वृद्धि हुआ, तो ये भी था, अगर मान लो प्रिडिक्शन लेके चल रहे हैं, अगर आपने घर के अंदर में चार लोगों का खाना बनाया और दो लोग आ गए तो जनसंख्या में वृद्धि हुआ ना वहाँ पे, तो खाना तो कम पड़ेगा ना। तो इस तरीके से यहाँ पे सांख्यिकी विवाद देखने के लिए मिलता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। नौवा क्वेश्चन की अगर हम बात करें यहाँ पर, नोवा क्वेश्चन, अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारतीय लघु लघु उद्योग में आए परिवर्तन की चर्चा कीजिए। जो भारत के उद्योग था उसके अंदर में किस तरह से परिवर्तन हो रहा था उसके बारे में हमें चर्चा करना है। तो यहाँ पे परिवर्तन किस प्रकार के थे, तो भारतीय सामूहिक व्यापार में यूरोपियन की स्थिति मजबूत हुई, ठीक है, जो यूरोपियन लोग थे, ठीक है, यूरोपियन, उसकी स्थिति मजबूत होती चली गई। व्यापारी और उत्पादन के मध्य संबंध मजबूत हुए, ठीक है, जो व्यापार और खरीदने वाले का था उनका रिलेशनशिप मजबूत होता चला गया। व्यापार में बिचौलियों की भूमिका बढ़ी, ठीक है, जो मिडल मैन होता था, ठीक है, उनकी भूमिका बढ़ती चली गई, ठीक है। उत्पादन का फैलाव हुआ, ठीक है, जो हम उत्पादन करते थे ना, कुछ भी चीज़ हम उपजाते थे उसका फैलाव होना शुरू हो गया, ठीक है। बाजारों का संकेंद्रीकरण बढ़ा, ठीक है, जो मतलब बाजार थे ना वो मल्टी डाइवर्स बना, अलग अलग जगह पर उसका केंद्र खुलता चला गया, ठीक है। उत्पादन की गुणवत्ता और मानवीकरण बढ़ा, ठीक है, जो उत्पादन की गुणवत्ता होती थी ना, क्वालिटी, वो बढ़ती चली गई, ठीक है। कुछ क्षेत्र में प्रमुख निर्यात केंद्र बने, स्पेशली कुछ कई सारे क्षेत्रों के अंदर में क्या हुआ, प्रमुख निर्यात केंद्र के तौर पर उभर कर सामने आया, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। ये जो क्वेश्चन पेपर था ये वाला भी खत्म हो गया, हम अगले क्वेश्चन पेपर की बात करते हैं, ठीक है। इस वीडियो के ऑलमोस्ट हम तीन से चार क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे और इस पूरे जो MHI-05 है हम उसको दो से तीन वीडियो के पार्ट में हम इसको पूरा क्लियर करेंगे दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन पेपर को मैं समझा चुका हूँ पहले ही, तो यहाँ पे हम डायरेक्ट अपने क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है दोस्तों, मौर्य साम्राज्य की केंद्रीय आर्थिक संरचना की चर्चा कीजिए, यह सातवाहन तथा कुषाण साम्राज्य से किस प्रकार भिन्न था, ठीक है, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो मौर्य साम्राज्य की आर्थिक संरचना की अगर बात करोगे तो सबसे पहले क्या आ जाता है कि विशाल अर्थव्यवस्था था। मौर्य साम्राज्य की जो अर्थव्यवस्था थी वो क्या था, विशाल अर्थव्यवस्था मौर्य साम्राज्य के अंदर में देखने के लिए मिलती है, ठीक है। यहाँ पे दूसरा आ जाता है प्रशासन में सुचारू संचालन के लिए कर लगाने की व्यवस्था था, ठीक है। जो यहाँ पे टैक्स का व्यवस्था की गई थी वो बहुत ज़्यादा विकसित मानी जाती है आज के हिसाब से भी मौर्य साम्राज्य के अंदर में, ठीक है। आज जो आप जीएसटी लेकर आए हो, जीएसटी के अंदर में क्या किया जाता है कि पहले से ही वस्तुओं पे टैक्स लगा दिया गया और एक नियमित टैक्स स्लैब के अंदर में डाला गया, ठीक है, कि ये वाला वस्तु इस पर इतना टैक्स लगेगा। सेम चीज़ पहले भी किया गया था मौर्य काल के अंदर में भी कि तेल पे इतना लगेगा, ठीक है, लग्जरी आइटम जो है उस पर इतना लगेगा, लकड़ पे इतना लगेगा, तो इस तरह से चीज़ें की गई थी मौर्य काल के टाइम पीरियड में भी, ठीक है, समझ में आता है। अधिकतर लोगों का जो व्यवसाय था, मतलब व्यवसाय कृषि था। मौर्य काल के अंदर में क्या देखने के लिए मिलता है, ज़्यादातर लोगों का जो व्यवसाय था वो कृषि था, ये हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। पर मौर्य साम्राज्य के टाइम पे जो गैर कृषि कार्य के ऊपर में जोर दिया गया, गैर कृषि कार्य मतलब क्या, जैसे शिल्प उत्पादन करना, ठीक है, शिल्पकृति करना, मूर्तियां बनाना, अलग अलग तरह के जो थे ना मोहरे बनाना, अलग अलग तरह के जो कार्य थे, ठीक है, कृषि को छोड़कर जितने भी कार्य थे ना उनके वहाँ पे विकसित करने के ऊपर जोर दिया गया। व्यापार की सात श्रेणियों में बांटा गया, जो व्यापार था टोटल व्यापार को वहाँ पे सात श्रेणियों में बांटा गया। अब इन सब चीज़ों के बारे में हमें पता कैसे चलता है, स्रोत क्या है, इसका भी क्वेश्चन हमारे माइंड में आना चाहिए हमेशा। स्रोत यहाँ पे बन जाता है बौद्ध, गौतम बुद्ध के जो अनुयायी थे उनके द्वारा जो बुक लिखी गई, पुस्तकें लिखी गई, उसके अंदर में इनका जिक्र है, क्योंकि बौद्ध का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है मौर्य साम्राज्य के अंदर में। जैन धर्म का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है मौर्य साम्राज्य के अंदर में। तो बौद्ध और जैन धर्म जो थे ना, मौर्य साम्राज्य के टाइम पे उनका उद्भव हुआ था, तो उनके ग्रंथों में इसका जिक्र किया गया। जो अर्थशास्त्र नामक पुस्तक थी, ठीक है, मौर्य साम्राज्य के टाइम की, उसके अंदर में इसका जिक्र किया गया, किस तरह से उसकी प्रशासनिक व्यवस्था थी, किस तरह से उसकी आर्थिक व्यवस्था थी, आर्थिक संरचना क्या था, ठीक है, पूरी आर्थिक संरचना का जिक्र अर्थव्यवस्था के अंदर में किया गया, जो अर्थव्यवस्था अर्थशास्त्र नामक पुस्तक थी उसके अंदर में किया गया, ठीक है। इवन कई सारे गवर्नमेंट्स का ये भी मानना है कि आज के समय में भी जब हम आर्थिक नीति बनाते हैं ना, तो उस अर्थशास्त्र की बुक को हम देखकर ही बनाते हैं, ठीक है, एक तरह से मान लो उसको हम फॉलो अप कर रहे होते हैं, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर में ना 500 सालों के आगे तक का सोच के बताया गया था कि क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, समझ में आता है। अधिकतर लोगों के व्यवसाय में वृद्धि हुआ, जो लोग थे उनके व्यवसाय में धीरे धीरे वृद्धि होना शुरू हो गया था। उपज के अंदर में राज्य का हिस्सा बढ़ा, ठीक है, राज्य क्या करता था, राज्य उपज, जो लोग उपज करते थे, पैदावार बढ़ा रहे, पैदा कर रहे हैं, ठीक है, उसके अंदर में क्या हुआ कि लोगों की हिस्सा बढ़ोतरी हुई, ठीक है, यहाँ पे लोगों का जो हिस्सा था, पार्ट था, वो बढ़, यहाँ पे बढ़ना शुरू हुआ, ठीक है। <clears throat> आगे बात करूँ यहाँ पे दोस्तों, तो जैसे हिस्सा होता था, राज्य को हिस्सा देना होता था, किस तरह का हिस्सा देता था राज्य, जैसे एक बटा चार या फिर एक बटा छः के पार्ट में उसको राज्य अपना हिस्सा प्रोवाइड करता था। मतलब मान लो आपने अनाज उपजाया है तो एक भाग राज्य, मतलब चार टुकड़े बांटोगे, उसमें से एक टुकड़ा राज्य को दे दिया, ठीक है, उसको छः टुकड़ा बांटा तो छः में से एक टुकड़ा राज्य को दे दिया, तो इस तरह से टैक्स लगता था, ठीक है, इस तरह से वो टैक्स करते थे, राज्य को देते थे, ठीक है। पढ़ने कर, यहाँ पे पढ़ने करके एक कर लाया गया, पढ़ने कर, कर जैसे यहाँ पे होता है ना जीएसटी, ठीक है, वैट, तो उसी तरह से पढ़ने करके कर करके एक नाम का यहाँ पे टैक्स लाया गया मौर्य साम्राज्य के टाइम पर, जिसमें युद्ध की स्थायी स्थिति पर कृषि पर लगाया जाता था। अगर कभी भी युद्ध जैसी स्थिति बनी किसी राज्य के अंदर में, तो जो वहाँ के कृषक हुआ करते थे, किसान हुआ करते थे, उनके ऊपर में ये टैक्स लागू किया जाता था, जिससे युद्ध के अंदर में हुई क्षति को वो पूरी कर सके, पूर्ति कर सके, या फिर वो ज़्यादा टैक्स दे सकें पढ़ने कर के अंदर के अंतर्गत में, ठीक है। जन कल्याण के लिए राज्य निवेश करती थी, जो वहाँ के राज्य हुआ करते थे वो क्या करते थे, जन कल्याण के लिए निवेश करते थे, इन्वेस्टमेंट लाते थे।
भूमि राजा तथा कृषक दोनों का अधिकार होता था, ठीक है। भूमि पर एकमात्र अधिकार राजा का ना होकर वहां पे भूमि पे राजा और कृषक दोनों का अधिकार माना जाता था। राजा के द्वारा कृषि का कृषि के संसाधनों का उपलब्ध कराया जाता था, ठीक है। राजा द्वारा जो भी वहाँ का किंग हुआ करता था उसके द्वारा कृषि के संसाधनों का उपलब्ध उपलब्ध करवाया जाता था राजा के द्वारा, ठीक है। समझ में आता है? तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाता है। सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों फटाफट। सेकंड क्वेश्चन आ जाता है केंद्रीकृत राजा, केंद्रीकृत राज्य की प्रकृति के संदर्भ में मध्यकालीन अर्थव्यवस्था, ठीक है। केंद्रीकृत राज्य की प्रकृति के संदर्भ में मध्यकालीन अर्थव्यवस्था पर संशोधनवादी इतिहास लेखन इतिहास लेखन की चर्चा कीजिए। अब यहाँ पे सबसे मेन चीज जो आपको समझना है, दो वर्ड, केंद्रीकृत राज्य की प्रकृति और दूसरा संशोधनवादी इतिहास लेखन। अगर आपको संशोधनवादी इतिहास लेखन के बारे में पता है तब आप उसको कर पाओगे। <clears throat> तो यहाँ पे क्या है, इसको मैं डायरेक्टली समझाऊं आपको शॉर्टकट में। तो मध्यकालीन अर्थव्यवस्था मध्यकालीन अर्थव्यवस्था के अंदर में आलोचनात्मक संशोधनवादी, जैसे <clears throat> जो मध्यकालीन अर्थव्यवस्था था, मिडाइवल टाइम पीरियड का जो इकोनॉमी थी, जो उसकी आलोचना की गई ना, तो जिन लोगों के द्वारा किया गया तो उसको हम संशोधनवादी इतिहास लेखन कहते हैं, ठीक है। अगर आप उसकी आलोचना, मध्यकालीन अर्थव्यवस्था को आलोचना करते हुए लिखते हो, ठीक है, तो वो क्या कहलाएगा, संशोधनवादी इतिहास लेखन कहलाएगा, ठीक है। समझ में आता है? तो यहाँ पे संशोधनवादी इतिहास लेखन के अंदर में तीन मुद्दे थे जिसके ऊपर में सबसे ज्यादा जोर दिया गया, ठीक है। तीन मुद्दे कौन कौन से थे इसके बारे में हम बात करें। <clears throat> यहाँ पे तीन मुद्दे आ जाते हैं संशोधनवादी के। पहला मुद्दा आ जाता है यहाँ पर मध्यकालीन भारत में केंद्रीय सत्ता का प्रभाव, ठीक है। पहला मुद्दा क्या आ जाता है, केंद्रीय सत्ता का प्रभाव। दूसरा मुद्दा मुद्दा आ जाता है वाणिज्यिक गतिविधि, वाणिज्यिक गतिविधि, ठीक है। यहाँ पे दूसरा मुद्दा मुद्दा आ जाता है वाणिज्यिक गतिविधि। तीसरा मुद्दा यहाँ पे आ जाता है हमारा व्यापारिक स्थिति, ठीक है। तो ये ची, तीनों चीजों के ऊपर में संशोधनवादी ने अपना आलोचना किया, ठीक है। और मध्यकालीन अर्थव्यवस्था की आलोचना करने की प्रक्रिया को इतिहास लेखन के अंदर में संशोधनवादी कहा जाता है, ठीक है। संशोधन मतलब क्या होता है, संशोधन जैसे आपने संविधान में संशोधन होता है ना, किसी एरर को करेक्ट करना, ठीक है। तो वहाँ पे एरर को बताना कि भैया ये कमियां थी, ऐसे ऐसे ये चीज़ें होनी चाहिए थी, ठीक है, उसकी आलोचना किया, वहाँ पे गलतियों को बताया, तो वो संशोधनवादी कहलाता है, ठीक है। समझना, यहाँ पे कई बार क्या होता है ना, हमारे हिस्ट्री या फिर पॉलिटिकल के अंदर में जो वर्ड्स होते हैं हम उन वर्ड्स को समझ नहीं पाते हैं, और वो अगर आप वर्ड्स को समझ नहीं पा रहे, क्वेश्चन को समझ नहीं पा रहे, तो आप सोल्व कर ही नहीं सकते उस आंसर को, क्वेश्चन को सॉल्व कर ही नहीं पाओगे। भले ही आप कितने भी अच्छे से पढ़ कर गए हो घर से, अगर आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा तो आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। समझ में आता है। यहाँ पे सत्ता को प्रभावी भूसंपन्न वर्ग कुलीन वर्गों के द्वारा दिखाया जाता है। वहाँ पे कुलीन <clears throat> जो जैसे सत्ता है, ठीक है, यहाँ पे सत्ता के केंद्र को कुलीन वर्गों के हाथ में भी दिखाया जाता है। जो कुलीन वर्ग था, जो बड़ा वर्ग था, अधिकारी वर्ग था, उसके हाथ में सत्ता को दिखाया जाता है। संशोधनवादी दृष्टिकोण के अंदर में संरचनात्मक असमानताएं को देखने के लिए मिलता है। वह सैन्य व्यवस्था तथा वित्तीय व्यवस्था के बारे में उजागर करता है, उसके बारे में बताता है। ठीक है, शिल्पी और कुलीन वर्गों के द्वारा सक्रिय भूमिका निभाते हैं। जो शिल्पी हुआ करते थे और कुलीन वर्ग होते थे उनकी यहाँ पे सक्रिय भूमिका देखने के लिए मिलती है। सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में क्रांति भूसंपन्न सकारात्मक वर्गों का सूचक था। ठीक है, जो सत्रहवीं शताब्दी के अंदर में जो क्रांति चल रही थी, ठीक है, वो भूसंपन्न लोगों के द्वारा एक मतलब सकारात्मक सूचक के तौर पे देखा गया। ठीक है, शिल्पी और कुलीन वर्ग वर्गों की सक्रिय भूमिका अर्थव्यवस्था के अंदर में जो गैर कृषक लोग थे उनकी पार्टिसिपेशन को देखकर ये लगता था कि सक्रिय सकारात्मक भूमिका है अर्थव्यवस्था के अंदर में, ये हमें देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। ठीक है, दो सेकंड में पानी पी लेता हूँ। दोस्तों ऑलमोस्ट हमने डेढ़ दो घंटे की वीडियो बना चुका हूँ मैं आपके लिए। ठीक है, बिना कट किए वीडियो को, बिना कुछ किए। और इस समय जो रूम का मेरे टेम्परेचर है वो तेईस डिग्री, ट्वेंटी थ्री डिग्री हैगा। ठीक है, आप अपनी स्क्रीन पे भी देख पा रहे होगे ट्वेंटी थ्री डिग्री टेम्परेचर है, पसीने से लथपथ हूँ मैं। रीज़न क्या है कि अगर आप मैं फ़ैन ऑन करता हूँ तो आपकी वॉइस नहीं आएगी, क्योंकि पहले मैंने इससे वीडियो बनाई थी तो बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था कि आवाज़ नहीं आ रही, आवाज़ नहीं आ रही, तो फिर वो वीडियो बनाना बेकार है। तो सोचो वो पंखा बंद करके गर्मी के अंदर में तेईस डिग्री टेम्परेचर के अंदर में बैठ कर वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। और मेरा नॉर्मली मोटिव क्या होता है कि वन गो में पूरा समझाओ। अगर आप ऑफलाइन क्लास ले रहे हो मुझसे तो सात आठ सात आठ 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 घंटे की जो क्लास होती है ना, एक बार में दे देते हैं, कई बार पूरा syllabus कवर करते हैं, ठीक है, फास्ट ट्रैक स्पीड के अंदर में, जिससे कई सारे जैसे चार दिन बाद Exam है, आपको पूरा syllabus रिवाइज करवाना है, चार घंटा पाँच घंटा आपके पास बाकी है, तो उस तरह से ख़त्म करवाना, तो वो तो मेरी हैबिट है। बट आपको ऑनलाइन यूट्यूब पे डालने के लिए बनाना वीडियो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो दोस्तों आप इस चीज़ को समझा करो, ठीक है। तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए शर्माया मत करो, कर दिया करो, जिससे हमें मोटिवेशन मिले, क्योंकि हम जब इतना वर्क कर रहे होते हैं ना और उसके हिसाब से हमें Result नहीं दिख रहा होता है सामने ना, ठीक है, तो हमें बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग होता है कि यार कर नहीं पा रहे, हमारा पूरा टीम है वो भी डिसअपॉइंट होते हैं कि यार फ़ायदा नहीं हो रहा, ठीक है, हम इतनी मेहनत से वीडियो बना रहे हैं, हम इतनी मेहनत से पूरे चैनल को रन कर रहे होते हैं, ठीक है, अलग अलग जगह पे अलग अलग क्वेरी सॉल्व कर रहे होते हैं, दिन भर में इतने सारे कॉल्स आ रहे होते हैं तो उनको अटेंड कर रहे होते हैं, और पर उसके हिसाब से हमें इंप्रूवमेंट नहीं दिख रही होती, तो फिर हमें बहुत ज़्यादा डीमोटिवेशन होता है। तो आप हमारे वीडियो को देख रहे हो, अगर आपको उसमें कहीं भी छोटा सा भी इंप्रूवमेंट दिखता है, आपको प्रॉफिट हो रहा होता है उससे वीडियो से, आपको समझ में आ रहा होता है, हमारी वीडियो कहीं भी छोटी सी भी रोल प्ले कर रही होती है आपकी लाइफ के अंदर में, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है। आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए जो भी आपका एक्सपीरियंस है इस वीडियो को लेकर में और भी किसी तरह के वीडियो को लेकर में, और अगर आपको कोई और वीडियो चाहिए तो उसका कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। आगे हम बात करते हैं, दूसरा क्वेश्चन हमारा क्लियर हो गया, तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारा यहाँ पर आता है दोस्तों, 300 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी, ठीक है, 300 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी मध्य दक्खन, ठीक है, मध्य दक्खन व्यापार और शहरीकरण, ठीक है, व्यापार और शहरीकरण के पैटर्न पैटर्न का वर्णन कीजिए। मतलब मान लो ये जो पूरा टाइम पीरियड है 300 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी तक का पूरे टाइम पीरियड के अंदर में दक्खन, मध्य दक्खन मतलब क्या, दक्षिण भारत का हिस्से की बात कर रहा है, व्यापार और शहरीकरण का क्या पैटर्न था उसके बारे में हमें बताना है, ठीक है। तो छोटा सा आंसर इसका फटाफट हम करते हैं, समझते हैं, ठीक है। पहले हो जाएगा, यहाँ पे हम कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे भारत में शहरी केंद्रों का विभिन्न स्तर पर विकसित हुआ, ठीक है। भारत के शहरीकरण केंद्र के तौर पर, मतलब मान लो अलग अलग जगह पर केंद्र बना। जैसे आज के समय में क्या है, दिल्ली को शहरीकरण के केंद्र के तौर पर जाना जाता है, मुंबई को जाना जाता है, चेन्नई को जाना जाता है, कोलकाता को जाना जाता है, ठीक है। तो अलग अलग केंद्र के तौर पर उभरे ना, अलग अलग केंद्र बने। उसी तरह से बेंगलोर बन रहा है, इंदौर बन रहा है, ठीक है, लखनऊ बन रहा है, तो वो अलग अलग से केंद्र, शहरीकरण के केंद्र बनते जा रहे हैं, ठीक है। तो उन केंद्रों के तौर पर, ठीक है, ये शहरीकरण का उद्भव हुआ, ये यहाँ पे माना जाता है। भारत के अंदर में क्या, भारत के में विभिन्न शहरी केंद्रों का अलग अलग स्तर पे हमें देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम करते हैं। यहाँ पे शहरीकरण का अलग अलग केंद्र हमें देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। इसके बाद आप दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे, बात करोगे तो गै विनिमय तंत्र, विनिमय तंत्र मतलब क्या होता है, लेन देन की प्रक्रिया के लिए जो हम चीज़ों का यूज़ करते हैं, ठीक है, विनिमय, विनिमय तंत्र, ठीक है, जो लेन देन प्रक्रिया के लिए हमने जिस जिस माध्यम का उपयोग किया उसको हम विनिमय तंत्र के तौर पर जानते हैं। तो मध्य दक्षिण में व्यापार और शहरीकरण के लिए विनिमय तंत्र बहुत ज़्यादा उपयोगी था। पहले के टाइम पे विनिमय तंत्र के अंदर में क्या देखा जाता था, सामान के बदले में सामान लेना, ठीक है, आपने चावल दे के आटा ले लिया, आटा दे के गेहूं ले लिया, ठीक है, तो उस तरह से जो विनिमय होता था ना, वस्तु विनिमय, वो होता था। बाद में मुद्रा विनिमय होने लगा। मुद्रा विनिमय में क्या होता था, आपने उसके बदले में सोना चांदी कुछ दिया और उसके बदले में आपने सामान लिया, तो वो मुद्रा विनिमय हुआ। तो आर्थिक तौर पर जो गतिविधियां होती थी उसके अंदर में विनिमय तंत्र का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, ठीक है। कर्नाटक के अंदर में नगरम व्यापार तंत्र स्थापित हुआ। नगरम व्यापार तंत्र मतलब क्या, नगर के अंदर में व्यापार की व्यवस्था की जाने की जाना। कृषि क्षेत्रों का कृषि क्षेत्रों के लिए नियमित बाजार बनाया जाने लगा। जो कृषि क्षेत्र थे उसके लिए नियमित बाजार की व्यवस्था की गई। गैर उत्पादनशील शहरी शिल्पी व्यापार समूहों के पास कृषक क्षेत्र होना था, ठीक है। जो गैर व्यापारिक के, जो गैर उत्पादनशील शहरी केंद्र थे वहाँ पे कृषक के बगैर, मतलब गैर कृषक गतिविधियों की बढ़ोतरी हुई, ठीक है, शहरों के अंदर में। और ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर में कृषि गतिविधियां बढ़ रही थी और शहरी क्षेत्र में गैर कृषि गतिविधियां बढ़ रही थी। जैसे मैं अभी दिल्ली में रहता हूं, तो जब तक ये दिल्ली गांव की तरह था, जिस एरिया में मैं रहता हूं, आज से दस साल पहले तक ये गाँव की तरह ही लगता था, आसपास में खेत हुआ करते थे, खेती करते थे, तो यहाँ पे कृषक चीज़ें बढ़ रही थी, गवर्नमेंट का भी इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा था खेती को लेकर। पर धीरे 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 क्या हुआ, विकास हुआ यहाँ पे, और विकास होने के कारण से क्या हुआ कि यहाँ पे खेत खत्म हो गए, वहाँ पे अब घर बनते चले गए, ठीक है। तो शहरीकरण के अंदर में गैर कृषि गतिविधियां बढ़ने लगी। अब जब घर बनते चले गए तो बहुत सारे लोगों ने अपना लघु लघु उद्योग खोला, अलग अलग तरह की फैक्ट्रियाँ खुलती गई चली गई घर को घरों के अंदर में, ठीक है, अलग अलग तरह की दुकानें, अलग अलग तरह की चीज़ें खुलती चली गई। तो वहाँ पे गैर कृषि कार्य का बढ़ोतरी हुआ, पर जब तक ग्रामीण क्षेत्र के तौर पे था तो वहाँ पे कृषि कार्य का बढ़ोतरी हो रहा था, ठीक है, समझ में आता है। सातवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में वृद्धि होती है वाणिज्यिक केंद्रों के अंदर में, ठीक है। और उत्तर पश्चिमी कर्नाटका, कोकण तट, वाणिज्यिक बीजापुर, ठीक है, धारवाड़, बेग बेलगाम, ठीक है, सिमोगा के अंदर में प्रमुख वाणिज्यिक केंद्र के तौर पे उभरते हैं, ठीक है। दक्कन के जो क्षेत्रों का मैं बताऊं जो प्रमुख वाणिज्यिक तौर पे कौन कौन से थे, तो पच, उत्तर पश्चिम कर्नाटक, कोकण तट, कोकण तट, ठीक है, बीजापुर, धारवाड़, बेलगाम और सिमोगा, ये जो प्रमुख वाणिज्यिक केंद्र के तौर पे उभरते हैं। कृषि क्षेत्र का नियमित बाजार के तौर पे उभरता है, ठीक है। गैर उत्पादनशील वस्तुओं का विकास होता है। सातवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में वृद्धि होती है वाणिज्यिक केंद्रों के बीच में, विनिमय तंत्र का उपयोग किया जाता है। कर्नाटक के अंदर में नगरम व्यापार तंत्र की स्थापना की जाती है। तो इस तरीके से पूरा ये पैटर्न चलता है ये शहरीकरण का, 300 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी तक का, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूँ यहाँ पे चौथा क्वेश्चन का दोस्तों, ठीक है, चौथा क्वेश्चन हमारा यहाँ पे आ जाता है, प्रारंभिक मध्यकाल में किस हद तक सामंतवाद ने आर्थिक गतिविधियों का पैटर्न को परिवर्तन किया, चर्चा कीजिए। यहाँ पे हम बात करें सामंतवाद के ऊपर, एक क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, दोबारा से एक क्वेश्चन है सामंतवाद के ऊपर में, ठीक है। मैंने पूछा भी था सामंतवाद होता क्या है, तो आप जरूर कमेंट करके बताइएगा आपके अकॉर्डिंग सामंतवाद होता क्या है। सामंतवाद एक यूरोपीय अवधारणा है। यहाँ पे हमें सीधा सीधा सिंपल सी बात क्या है, यहाँ पे पूछा गया ना मध्यकाल में किस हद तक सामंतवाद ने आर्थिक गतिविधियों को पैटर्न को प्रभावित किया, तो सामंतवाद क्या है, एक यूरोपीय धारणा है, ठीक है, यूरोपीय धारणा है, यहाँ पे ये बताया हमने, ठीक है। तत्कालीन समाज में शक्तिशाली वर्ग द्वारा ये उभरा, ठीक है, जो तत्कालीन समाज था एक शक्तिशाली वर्ग, जो पावरफुल वर्ग था ना, ठीक है, उसके द्वारा ये उभर कर सामने आया। भारत में इनका विकास शंख और कुषाण काल के अंदर में हुआ, ठीक है, जो शंख और कुषाण काल के टाइम पीरियड में इसका सबसे ज़्यादा विकास होता है, ठीक है, सामंतवाद का विकास होता है। इसका पूर्ण विकास पूर्व मध्यकाल में हुआ, इसका जो पूरी तरह से जो विकास हुआ ना वो मध्यकाल के टाइम पीरियड के अंदर में पूरी तरह से देखने के लिए मिल जाता है। हेनरी पिनेर, ठीक है, हेनरी पिनेर ने इसके ऊपर में क्या कहा, अर्थव्यवस्था समाज और सभ्यता के फलने फूलने में मदद की। सामंतवाद ने अर्थव्यवस्था के समाज को फलने फूलने के अंदर में इसकी मदद करी, ये यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। भू संपदा के स्वामी के पास जो भू संपदा था, जो जमीन थी, वो स्वामी के पास में हुआ था, जमीन के मालिकों के पास में हुआ करता था। किसान उस उसको उसे जोता करता था, ठीक है, किसान किसान उसे जोतता था और जिसका जोत होता था वही भूस्वामी के तौर पे जाना जाता था, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे राज्य के पदाधिकारी जो होते थे वो आ, मणो भूमि अनुदान की आरंभ की गई थी, जो जैसे राज्य के पदाधिकारियों द्वारा ब्राह्मणों को भूमि अनुदान की व्यवस्था का आरंभ किया गया था। ठीक है, राज्य के पदाधिकारियों द्वारा ब्राह्मणों को भूमि अनुदान की व्यवस्था लागू की गई थी। भारत के अंदर में, ठीक है, भारत के अंदर में बिचौलिए, ठीक है, जो मध्यस्थ कर मध्यस्थताओं के लिए बिचौलियों का भू अनुदान देने की प्रक्रिया ग्यारहवीं शताब्दी में प्रारंभ हुई थी। ठीक है, भारत के अंदर में जो भू अनुदान की प्रक्रिया थी ना, मध्य बिचौलियों का मध्यस्थताओं के लिए, वो ग्यारहवीं शताब्दी के अंदर में प्रारंभ होती है और यही भू अनुदान धीरे धीरे चल के सामंतवाद का अपने चरम पर ले आता है। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। तो ये आपका चौथा क्वेश्चन भी क्लियर हो गया। हम अपना पांचवें अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, और यहाँ पे ये तीसरा क्वेश्चन पेपर ये पूरा आपका खत्म हो जाएगा। उसके बाद हम जो इसका जो अगले आगे का रहेगा दोस्तों, वो अगले हम अगले वीडियो के अंदर में उसको कवर करेंगे। आज की वीडियो में हम इतना ही पढ़ने वाले हैं, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन पेपर रहने वाला है। ठीक है, यहाँ पे आपका हम बात करें दोस्तों छठ सातवां क्वेश्चन की हम बात करते हैं। ठीक है, सातवां क्वेश्चन यहाँ पे क्या आता है दोस्तों, सातवां क्वेश्चन आ जाता है मध्यकालीन तकनीकी उपलब्धियां। ठीक है, मध्यकालीन मतलब क्या, मिडाइवल टाइम पीरियड में जो तकनीक, जो अलग अलग तरह के टेक्नोलॉजी यूज़ की जा रही थी, उसकी उपलब्ध उपलब्धियां उपलब्धियां क्या थी, ठीक है, उस पर हमें चर्चा करना है। और आर्थिक पैटर्न, उनका आर्थिक पैटर्न किस प्रकार का था, वो किस प्रकार से प्रभावित कर रहे थे, उसके बारे में हमें चर्चा करना है। ठीक है, तो यहाँ पे सिंचाई तकनीक, जिसके अंदर में बांध बनाना, लंबी नहरों का बनाना। ठीक है, यहाँ पे अगर हम तकनीक की बात करें तो यहाँ पे पहला आ जाता है क्या, सिंचाई तकनीक का। ठीक है, सिंचाई तकनीक का। दूसरा यहाँ पे हम बात करते हैं तो वस्त्र तकनीक। ठीक है, वस्त्र तकनीक, वस्त्र तकनीक मतलब क्या, जैसे अजंता की गुफाओं में अलग अलग तरह की चित्रकारियां मिली, ठीक है, तो उस चित्रकारियों को वस्त्रों पर उकेरना, ठीक है, वस्त्र तकनीक के अंदर में आता है। रुई, रुई का काम, ठीक है, रुई का काम का बढ़ोतरी होना, जैसे शिल्प, शिल्प मार्ग मिला, रेशम मार्ग मिला, ठीक है, तो सिल्क मार्ग के थ्रू क्या होता था, रुई का, सिल्क का एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित किया जाता था, मतलब व्यापार में लेन देन की जाती थी। ठीक है, तो उसके कारण से यहाँ पे क्या होता है कि वस्त्र तकनीक का उपयोग हमें देखने के लिए मिलता है। धुनाई का काम करना, लकड़ी की चरखी से धुनाई का उपयोग करना, धुनाई मतलब क्या, उसको बारीकी रेशों में काटना, फिर उसका कपड़े बनाने के लिए उपयोग करना। ठीक है, तो यहाँ पे वस्त्र तकनीक का उपयोग हमें देखने के लिए मिलता है। ठीक है, और रंगाई एवं छपाई का काम करना, ठीक है, जैसे रंगाई और छपाई का काम का सबसे बड़ा एग्जाम्पल हमें अजंता की गुफाओं से मिलता है, जहाँ पे अलग अलग तरह की चित्रकारियाँ के हमें प्रमाण मिलते हैं। तीसरा यहाँ पे तकनीक की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो धातु एवं रसायन तकनीक की हम बात करते हैं। धातु और रसायन तकनीक की बात करते हैं, जिसके अंदर में जिंक, लोहे, रसायन, ठीक है, आस्तन, ठीक है, आस्तन और प्रस्तिशीलन कांच के बारे में हमें पता चलता है। ठीक है, जिंक समझ में आता होगा आपको, लोहा समझ में आता है, रसायन समझ में आता है। यहाँ पे आस्तवन करके जो यहाँ पे एक वर्ड आ जाता है आपका, यहाँ पे आसवन, आसवन करके एक वर्ड आता है। आसवन का मतलब क्या होता है? गुलाब जल निकालने की प्रक्रिया। गुलाब जल निकालने की जो प्रक्रिया थी क्या थी? एक रसायन तकनीक थी, ठीक है। गुलाब जल निकालने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? आसवन कहते हैं, ठीक है। उसी तरह से एक आ जाता है प्रशीतन, ठीक है। यहाँ पे एक दूसरी प्रक्रिया क्या होती है? प्रशीतन। प्रशीतन करके एक प्रक्रिया हो जाती है। प्रशीतन का मतलब क्या होता है? पानी को, पानी को बड़ा करना, ठीक है। पानी को मतलब ठंडा करने की प्रक्रिया जो होती थी ना, पानी को ठंडा करने की प्रक्रिया को हम प्रशीतन करते थे, प्रशीतन कह, कहते थे, ठीक है। तो ये क्या थी? एक रसायन तंत्र का उपयोग किया गया, ठीक है, रसायन तकनीक का उपयोग किया गया, यहाँ पे ये देखने के लिए मिलता है। तो क्वेश्चन हमारा क्या था, मध्यकालीन के अंदर में तकनीक की उपलब्धियां क्या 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 थी? तो यहाँ पे हम तीन तरह की तकनीक के बारे में बात करते हैं, सिंचाई तकनीक के बारे में बात करते हैं, वस्त्र तकनीक के बारे में बात करते हैं और धातु और रसायन तकनीक के बारे में बात करते हैं, जिसमें धातु तकनीक के अंदर में जिंक, लोहा, रसायन, अलग अलग तरह की चीज़ों का उपयोग करना, ठीक है। आसवन जिसमें गुलाब के जल का निकालना, गुलाब में से जल का निकालना, और प्रतिसन मतलब पानी को ठंडा करने की गतिविधि को हम बारे में बात करते हैं। यहाँ पे आठवां क्वेश्चन के हम बारे में बात करें, हमारा ये लास्ट क्वेश्चन होगा इस क्वेश्चन पेपर का, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है 1950 के दशक में, ठीक है, 1950 के दशक में अपनाई गई आर्थिक नीति के प्रमुख लक्षणों की चर्चा कीजिए और स्वतंत्र रूप से भारत की अर्थव्यवस्था में किस प्रकार को प्रभावित किया उन्होंने, इसके बारे में हमें बताना है, ठीक है। समझ में आता है? 1950 की आर्थिक नीति, यहाँ पे 1950 की अगर आर्थिक नीति के बारे में आप बात करो तो 1950 के अंदर में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में योजना आयोग बनाया गया, ठीक है, प्लानिंग कमीशन जिसे हम कहते हैं, योजना आयोग, ठीक है, जिसका नाम चेंज करके अब क्या बनाया दिया गया, नीति आयोग कर दिया गया है, ठीक है। दो हज़ार दो हज़ार चौदह के अंदर में जो बीजेपी गवर्नमेंट आई उसने इसका नाम चेंज करके योजना आयोग का नीति आयोग कर दिया था, ठीक है। 1950 के अंदर में क्या होता है, प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में योजना आयोग बनाया गया, ठीक है। 1950 में, 1950 में योजना आयोग बनाया गया। पंचवर्षीय, यहाँ पे आर्थिक क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले क्वेश्चन समझ लोगे ना तो आपको आंसर समझ में आएगा। 1950 के दशक में अपनाई गई आर्थिक नीति के बारे में हमें बताना है कि प्रमुख लक्षण क्या क्या थे। तो आर्थिक नीति क्या थी 1950 के अंदर में, सबसे पहले तो गवर्नमेंट ने बोला भैया आर्थिक नीति अपनाना है तो उसके लिए हमें एक प्लानिंग करना पड़ेगा। तो प्लानिंग करने के लिए क्या बनाना पड़ेगा, हमें प्लानिंग कमीशन बनाना पड़ेगा, जिसका नाम उन्होंने क्या दिया, योजना आयोग दिया गया। योजना आयोग का अध्यक्ष किसको बनाया गया, प्रधानमंत्री को उसका अध्यक्ष बनाया गया। उसका सबसे ज्यादा अच्छा मोटो क्या रखा गया, टॉप टू बॉटम अप्रोच उसका मोटो रखा गया। मतलब क्या, ऊपर से लेके नीचे तक, बॉटम तक उसका जो है मतलब विकास करना, किसी लोगों तक पहुंचाना, किसी भी प्लान को ऊपर से लेके नीचे तक लोगों को पहुंचाना, ये मोटिव रखा गया। उसके अंदर में सबसे बड़ा कार्य क्या किया गया, पंचवर्षीय योजना लागू किया गया। पांच साल के लिए योजनाएं बनाई गई, ठीक है। उन्होंने ये नहीं सोचा कि बड़े टाइम के लिए योजना बनाना है, उन्होंने कोई भी प्लानिंग लाते ना तो उसको उन्होंने पांच साल के लिए प्लानिंग करके लेके चले, ठीक है। सभी योजनाओं के अंदर में मेन मोटिव क्या होता है, समृद्धि, मतलब वो सबका विकास हो, सभी का विकास हो, उसको उन्होंने टारगेट किया। आधुनिकरण, आत्मनिर्भरता और समानता, ठीक है, देखो समृद्धि सबका मतलब सभी का विकास हो, ठीक है, आधुनिकीकरण हो, आत्मनिर्भरता हो, समानता हो, ये चार चीज को उन्होंने बेस बनाकर, लक्ष्य बनाकर हर योजना का निर्माण किया। वो जो भी योजना बनाते थे ना, उसका सबसे मेन टॉपिक होता था चार चीज, समृद्धि मतलब सबका समान वृद्धि हो, आधुनिकीकरण हो, नई नई तकनीकों का उपयोग किया जाना जिसमें हो, आत्मनिर्भरता, लोग अपने आप ही खुद सेल्फ कॉन्फिडेंट आए, सेल्फ डिफेंड बने, ठीक है, आत्मनिर्भर बने, किसी और पे डिपेंडेंसी ना रहे, उनकी डिपेंडेंसी दूसरे पे, अदर्स डिपेंडेंसी खत्म करने की उन्होंने शुरुआत करी। और समानता, लोगों के बीच में आपसी में समानता हो, समानता स्थापित हो, उसके ऊपर उन्होंने जोर दिया, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे एक आ जाता है टॉपिक, यहाँ पे हरित क्रांति की शुरुआत, ठीक है, साथ साथ में उन्होंने हरित क्रांति की शुरुआत करी। हरित क्रांति क्या था, जहाँ पे किसानों का जोर हो, किसी के ऊपर में जोर दिया जाए, ठीक है, उसके ऊपर में हरित क्रांति की शुरुआत 1950 के अंदर में की जाने लगी। औद्योगिक नीति की प्रस्ताव लाया गया 1956 के अंदर में, ठीक है, 1956 के अंदर में सरकार द्वारा औद्योगिक नीति का प्रस्ताव लाया गया, जिसके अंदर में इंडस्ट्रीज लगाने का, एमएनसी अलग अलग कंपनियों को लाने का, ठीक है, अलग अलग तरह से चीज़ों करने का 1956 में औद्योगिक नीति की शुरुआत की गई। साथ साथ में यहाँ पे देखोगे दोस्तों तो लघु उद्योग, लघु उद्योग मतलब क्या, छोटे छोटे घर जो कारखाने होते हैं, लघु उद्योग, 1956 में लघु उद्योग नीति लाई गई सरकार के द्वारा, ठीक है। व्यापार नीति के अंदर में आयात, ठीक है, आयात कर और आ, मात्रा आ, मात्रा में निर्धारण, ठीक है, आयात को कम करने का लक्ष्य रखा गया, ठीक है, आयात नीति लाई गई, मतलब सरकार के द्वारा ना 1950 के अंदर में अपनी आर्थिक नीति को मजबूत करने के लिए एक मेन टॉपिक क्या जोर दिया गया कि भैया आप अपने आयात को कम करो, ठीक है, आयात आयात को कम करो। आयात को कम करने के लिए क्या कहा गया कि भैया जो उस पर कर लगता है, अगर आप आयात को कम करोगे तो उस पर कर जो लगता है वो आपको कम पे करना पड़ेगा। जो हम बाहर से सामान मंगा रहे हैं उस पर टैक्स जो हम पे कर रहे हैं, अगर हम कम मंगाएंगे तो कम पे करना पड़ेगा। और उसकी मात्रा का निर्धारण करो कि कितना हमें मंगाना है, ठीक है, ऐसा नहीं कि जो मर्जी जितना मर्जी मंगा लिया तो उस पर हमें टैक्स भी ज़्यादा पे करना पड़ रहा है, तो इसको कंट्रोल करने की कोशिश की गई, ठीक है। तो ये 1950 की आर्थिक नीति थी, ठीक है, जो सरकार के द्वारा अपनाई गई थी, योजना आयोग के द्वारा बनाकर। और योजना आयोग का हेड कौन होता है, प्रधानमंत्री होता है। योजना आयोग का नाम चेंज करके नीति आयोग कर दिया गया, और नीति आयोग का भी हेड कौन होता है, तो प्रधानमंत्री होता है। ये योजना आयोग या नीति आयोग किस तरह से काम करते हैं, तो एक थिंक टैंक के तौर पे काम करते हैं, जिनका सिर्फ काम क्या होता है कि एक सर्वेक्षण करना और अपने हिसाब से, सर्वेक्षण के हिसाब से एक नीति बनाकर देना कि सरकार को बनाकर देना, बताना कि भैया ये काम कर लो तो इससे लोगों का भलाई होगा, ठीक है, समझ में आता है, ये पूरा इस तरह से रहता है। दोस्तों अभी मैंने आपको सिर्फ तीन क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाए हैं, आगे भी बहुत सारे क्वेश्चन पेपर हैं, ठीक है, 2017 के, 18 के, तो बहुत सारे क्वेश्चन पेपर हैं आपको अभी करने हैं, ठीक है। तो आगे हम इसके अंदर में और भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अभी हमने सिर्फ तीन क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किया है दोस्तों, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ तक का जो वीडियो था वो आपको समझ में आया होगा, ठीक है। और आपका जो भी डाउट है, अगर कोई भी कहीं का भी कुछ भी कन्फ्यूज़न है, डाउट है, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। तीन क्वेश्चन पेपर हमने सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो आप क्या करोगे, अगर कोई भी डाउट हो कमेंट कीजिए, सोशल मीडिया पे हमें ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आप पूछ लीजिए, ठीक है। और इसका जो सेकंड पार्ट है, कुछ देर के अंदर में, कुछ दिन के अंदर में आपका सेकंड पार्ट भी आ जाएगा और थर्ड पार्ट भी आ जाएगा। तीन पार्ट के अंदर में हमने टोटल MHI-05 का हम इसको कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। टोटल तीन पार्ट के अंदर में हम इसको कंप्लीट करेंगे दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जो है समझ में आया होगा, ठीक है, आपके लिए वैल्यूबल होगा। और अगर आपकी लाइफ में थोड़ा सा भी रोल, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को, ठीक है, और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें दोस्तों, कुछ टाइम के अंदर में आपका नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा, जब तक आप इसको प्रिपेयर करें सही से, ठीक है, फिर हम इसके नेक्स्ट वीडियो के हम बात करते हैं दोस्तों, ठीक है। Thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.